Hello, very very good morning student. तो today we will start online DTSC JEE mathematics का पेपर फिफ्थ अपन डिस्कस करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए। तो देखो सेक्शन ए का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या बोला गया बेटा, in the adjacent figure a parabola is drawn to passing through the vertices B, C and D of the square ABCD. एक स्क्वायर एबीसीडी डायग्राम में आपको गिवन है, उसके जो थ्री वर्टेक्सेज है lies on the parabola. If A C given है आपको, then focus then focus of its parabola is. तो देखो क्वेश्चन में क्या करना है बेसिकली, ये एक पैराबोला गिवन है आपको इस फॉर्मेट में, इसके three vertices B, D and C इस टाइप से डायग्राम गिवन है आपको। ये एंगल सारे 90, तो ये इसका वर्टेक्स होगा ना, क्योंकि वर्टेक्स का मीनिंग है टर्निंग पॉइंट, ये पैराबोला का वर्टेक्स सी। और क्वेश्चन में आपको पॉइंट ए गिवन है बेटा two comma one and C given है टू कॉमा थ्री। तो अगर आप इसको केयरफुली देखते तो देखो ये टू वन है, ये टू थ्री, इसका मीनिंग अगर आप इसको प्रॉपर एक्स वाई प्लेन में ड्रॉ करोगे आप तो देखो उससे क्या बेनिफिट होगा। ये X axis, let Y axis, point C आपको गिवन है two comma three and point A given है आपको टू कॉमा वन, और ये अगर इसका वर्टेक्स है तो then parabola की जो फॉर्मेट है वो इस टाइप से होगी, डाउनवर्ड पैराबोला। तो अब आप देखो ढंग से, तो इस पैराबोला की इक्वेशन को अपन क्या लिख सकते हैं, लेफ्टवर्ड और राइटवर्ड को तो लिखते हैं y square equal to four a x, और ये क्या है डाउनवर्ड और अपवर्ड है, तो डाउनवर्ड अपवर्ड के फॉर्मेट में क्या लिखोगे, x square equal to four a y. But ये डाउनवर्ड है तो माइनस लोगे पहली बात तो, और x की जगह लेना है x minus two, क्योंकि इसका वर्टेक्स क्या है टू कॉमा थ्री, तो then equation of parabola is x minus two का whole square equal to minus four a y is y minus three, ये आपका पैराबोला होगा। अब आपको क्वेश्चन में पूछा गया फोकस, तो capital Y square equal sorry capital X square equal to four a y का जो डायग्राम है वो किस टाइप से ड्रॉ करते हैं अपन। चलो मैं सीधा डाउनवर्ड के लिए काम करते हैं माइनस लगा के। तो इस केस में इसका फोकस क्या होगा, this part this is zero comma a, तो इसका फोकस होगा एस जीरो कॉमा ए। तो देखो क्या करना है, इसमें कैपिटल एक्स तो आपका जीरो है और कैपिटल वाई आपका होगा माइनस के ए, ठीक है। तो देखो क्या करना है इसके बाद, तो इसका फोकस क्या होगा जीरो कॉमा माइनस ए, तो कैपिटल एक्स आपका जीरो है, कैपिटल वाई आपका माइनस ए है। तो देखो अगर अपन इससे कंपेयर करते हैं तो कैपिटल एक्स की वैल्यू क्या होगी एक्स माइनस टू, तो इससे एक्स तो आ गया टू, और एक्स टू आ गया तो capital Y is y minus three, तो then y minus three equal to minus के ए, तो इससे y कोऑर्डिनेट क्या होगा, थ्री माइनस के ए। अब आपको इसमें ओनली ए की वैल्यू को करना है कैलकुलेट। तो देखो ए की वैल्यू के लिए क्या करना है, देखें ब्लैक बोर्ड पे, ये पॉइंट सी है आपका, ये पॉइंट ए है, तो ये क्या है, इस स्क्वायर का डायगोनल है, ये इस स्क्वायर का डायगोनल है। तो देखो ब्लैक बोर्ड पे ये इसका जो मिड पॉइंट है ये क्या होगा, सेम होगा ना, तो ये मिड पॉइंट क्या होगा बताओ, टू कॉमा टू, तो ये मिड पॉइंट टू कॉमा टू आ गया आपका। और उसके बाद दूसरी बात देखो, ये जो लेंथ ऑफ एसी क्या है, इस डायगोनल की लेंथ है, या एक काम करो तो इसकी भी लेंथ क्या होगी देखो, तो ये लेंथ कितनी है अपने पास, ये थ्री है, ये टू है, तो इनका डिफरेंस आ गया टू, मतलब एसी की लेंथ अगर टू है तो बेटा बीडी की लेंथ भी क्या होगी टू, मतलब ये भी आपका वन होगा, ये भी वन है। तो आप केयरफुली देख पाओ, देख पाओगे कि ये टू कॉमा टू है, तो वन डिस्टेंस से जब आप लेफ्ट की तरफ मूव करोगे तो पॉइंट बी के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, वन कॉमा टू, तो पॉइंट बी आ गया one comma two. Similarly point D क्या होगा, थ्री कॉमा टू, कोई भी लिख लो कोई दिक्कत नहीं है। तो पॉइंट बी अगर वन कॉमा टू है तो one comma two lies on the parabola, point B one comma two lies on the parabola. तो जब बी को वन कॉमा टू पैराबोला में पुट करोगे तो then we will get the value of A. कर लेते हैं एक बार, तो एक्स को वन लेने पे आ गया one equal to minus four, इसको वंस अगेन वन, तो ए आ गया वन बाई फोर। तो ए को वन बाई फोर लोगे तो क्या आ गया, थ्री माइनस के one by four, eleven by four. तो इसका जो फोकस है वो क्या होगा, two comma eleven upon four. Then इसका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, ठीक क्वेश्चन था ये। उसके बाद देखो question number second is the point on the hyperbola x square upon twenty four minus y square upon eighteen equal to one which is nearest to the line of this part. मतलब आपको Hyperbola पे एक पॉइंट को फाइंड आउट करना है जो इस लाइन से क्या हो, नियरेस्ट डिस्टेंस पे हो। तो देखो एक बार इसको ज्योमेट्रिकली समझते हैं अपन। Hyperbola गिवन है आपको x square upon twenty four minus y square upon eighteen equal to one, ठीक है बेटा। एंड लाइन की इक्वेशन क्या है, three x plus two y plus one equal to zero. तो देखो क्वेश्चन में क्या करना है, बेसिकली इस Hyperbola लाइन को एक बार प्रॉपरली ड्रॉ करो आप।
ये ए है इसका, ए स्क्वायर, तो ये Hyperbola इस टाइप से ड्रॉ होगा आपका, ठीक है ना। सेम डिस्टेंस पे इसका वर्टेक्स इधर होगा, ठीक है। ये पॉइंट कितना है, माइनस ए, ये a comma zero, A square twenty four है तो ए आ गया टू रूट सिक्स, ठीक है। तो चलो आफ्टर that अगर आप बात करते हो लाइन की, तो देखो लाइन में y को जीरो लो, x को, x and y both are negative. इसका मीनिंग जब इस लाइन को प्रॉपरली ड्रॉ करोगे तो लाइन का जो डायग्राम है वो ऐसे होगा। अब सिंपल सी बात ये है, क्वेश्चन में आपको बताना है कि point on the hyperbola which is nearest to the line of this part. तो एक बात देखो, ज्योमेट्रिकली भी समझ सकते हैं, वैसे अपन प्रॉपरली करेंगे इसको मैथमेटिकली। ज्योमेट्रिकली अगर आप बात करोगे तो इधर देखो Hyperbola वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक, मतलब ये डिस्टेंस जितनी है उतनी डिस्टेंस ये है ना, और उसके बाद ये डिस्टेंस सेम होती जाएगी, मतलब जितनी डिस्टेंस ये उतनी डिस्टेंस इसके अपोजिट से, मतलब ये वाई एक्सिस के अबाउट आपका सिमेट्रिक डायग्राम है। तो आप केयरफुली देखो, अगर लाइन आपकी ओरिजिन से पास हो कोई भी y equal to minus x और उसका एंगल 45 हो, फिर तो क्या होगा, ऐसे लोगे आप, तो उस केस में कोई भी पॉइंट लोगे आप, तो देखो आप अगर ऐसे लोगे, थोड़ा केयरफुली देखना, अगर लाइन इस पॉइंट से पास हो तो इस केस में क्या होगा, इधर पॉइंट होगा उसकी ये डिस्टेंस लो, और इधर से कोई भी डिस्टेंस लोगे तो दोनों क्या होंगी, सेम होंगी, ठीक है। बट अभी देखो ये लाइन आपकी लेफ्टवर्ड आपने शिफ्ट की है, तो 100% ये डिस्टेंस इसकी क्या होगी, मिनिमम होगी। क्या होगी, ये डिस्टेंस इसकी 100% मिनिमम होगी, ये आप समझ पाओगे शायद। तो पॉइंट जो आने वाला वो 100% सेकंड क्वाड्रेंट में होगा, थर्ड और फर्स्ट में तो हो नहीं सकता, क्योंकि थर्ड के केस में जो डिस्टेंस है परपेंडिकुलर वो ग्रेटर होगी, ठीक है ना। तो आंसर सेकंड क्वाड्रेंट में आएगा। तो वैसे ऑप्शन में अगर बात की जाए तो एक ही ऑप्शन है सेकंड क्वाड्रेंट का, सेकंड ऑप्शन है, तो उसके अकॉर्डिंग इसका आंसर आना चाहिए माइनस के सिक्स कोमा थ्री। बट अगर अपन प्रॉपर बात करते हैं कि इसको मैथमेटिकली कैसे करना है, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आपको इस पे एक पॉइंट, वो कहीं भी हो सकता है मानो आप, तो आप क्या करो, इस पैराबोला पे एक पैरामेट्रिक फॉर्म में पॉइंट लेट करो, a sec theta comma b sine theta. तो ए का meaning root twenty four sec theta comma root eighteen tan theta, yes sir. और इस पॉइंट पी को लेट करने के बाद equation of tangent is t equal to zero, equation of tangent at P is t equal to zero. किसी पॉइंट पे टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, t equal to zero. T का मीनिंग एक्स स्क्वायर को एक्स वन से रिप्लेस करना है और वाई स्क्वायर को वाई बाई वन से। तो क्या आ गया देखो, x upon twenty four, x one is root twenty four sec theta बेटा, माइनस के वाई अपॉन एटीन और y one is root eighteen tan theta equal to one. तो then जब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आ गया, root twenty four upon twenty four x upon root twenty four Sec theta minus y upon root eighteen tan theta equal to one. Yes sir, ये टेंजेंट की क्वेश्चन है एट पॉइंट पी पे। और सिंपल सी बात है, ये सबने पढ़ा होगा कि लाइन और कर्व के बिटवीन जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है lies along the common normal. कोई भी टू कर्व हो उनकी जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है ऑलवेज क्या होगी, कॉमन नॉर्मल के अलोंग। तो ये डिस्टेंस शॉर्टेस्ट शॉर्टेस्ट है, तो इसका मीनिंग क्या है, इस पॉइंट पे जो टेंजेंट ड्रॉ करोगे वो टेंजेंट इस लाइन की क्या होगी, पैरेलल, क्योंकि ये परपेंडिकुलर हुआ ना, क्योंकि ये टेंजेंट है तो ये नॉर्मल है, क्योंकि shortest distance lies along the normal. तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस अगर नॉर्मल के अलोंग लाई करेगी तो ये लाइन और ये लाइन दोनों पैरेलल है, तो then इस टेंजेंट का स्लोप इस लाइन की स्लोप के इक्वल होगा। तो टेंजेंट का स्लोप क्या होगा, minus coefficient of x upon coefficient of y. क्या लिखोगे, slope of tangent at point P equal to slope of line of this part. तो सीधे लिख देते हैं माइनस के one upon root twenty four sec theta, x का माइनस टाइम्स ऑफ एक्स का कोफिशिएंट अपॉन वाई का कोफिशिएंट, माइनस के one by root eighteen tan theta equal to, हाँ भाई लाइन का स्लोप क्या होगा, माइनस एक्स अपॉन वाई, तो माइनस के थ्री बाई टू आ गया। यस सर, माइनस से माइनस कैंसिल, रूट एटीन ऊपर जाके थ्री रूट टू, और ये क्या आएगा six into four, this is sorry two in, हाँ फोर इंटू सिक्स, तो फोर का रूट टू आ गया ना, टू रूट। और देखो इसको लिखोगे वन अपॉन कॉस, इसको साइन अपॉन कॉस, तो ये आ गया one upon sine theta. Yes sir, this is minus के थ्री बाई टू, ये लो इससे कैंसिल आउट हो गया। तो सिंपल सी बात करोगे आप तो then we will get sine theta equal to minus times of root two upon root six, और रूट टू से रूट टू कैंसिल आउट, तो sine theta is minus के one upon root three. Yes sir, sine theta आने के बाद अब क्या करना अपन को, इस पॉइंट पी को करना फाइंड आउट। पॉइंट पी आपका ये रहा, तो एक काम करो साइन थीटा की बात करोगे तो देखो ये वन है, ये रूट थ्री है, तो ये रूट टू आ गया। सिंपल सी बात है, साइन थीटा नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब theta lies on the third quadrant and fourth quadrant. तो दो केस अराइज करो, if theta belongs to third quadrant, theta third quadrant बोला गया, ठीक है ना, तो थीटा अगर थर्ड क्वाड्रेंट में होगा तो सेक थीटा तो थर्ड में नेगेटिव होगा और टेन थीटा थर्ड में पॉजिटिव होगा। तो उस केस में पॉइंट पी क्या होगा, देखो पी रूट ट्वेंटी फोर, हाँ सेक थीटा थर्ड क्वाड्रेंट में आपका नेगेटिव है, तो सेक थीटा की वैल्यू क्या होगी, माइनस के रूट थ्री अपॉन माइनस के root two, comma root eighteen third में टेन थीटा पॉजिटिव तो one by root two. Yes sir, तो इसके अकॉर्डिंग क्या जाएगा, पॉइंट पी होगा आपका देखो माइनस रूट ट्वेंटी फोर का मीनिंग क्या था, फोर रूट सिक्स। अरे सिंपल कर दो ना, root twenty four root three root seventy two, और रूट सेवेंटी टू का मतलब छत्तीस इंटू दो, तो छह रूट दो आ गया, रूट टू से रूट टू कैंसिल, तो इसके अकॉर्डिंग तो आ गया माइनस के six comma three. Yes sir. Similarly जब आप थीटा को फोर्थ क्वाड्रेंट में अराइज करोगे तो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होगा, sec theta positive tan theta negative, तो उल्टा हो जाएगा ये, तो सिक्स कॉमा माइनस की थ्री होगा। तो थीटा अगर आपका किस क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो then इस केस में पॉइंट पी क्या होगा, सिक्स कॉमा माइनस थ्री। तो दो ही पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, point P minus six comma three का मीनिंग सेकेंड क्वाड्रेंट, या फिर point P in the fourth quadrant. तो देखो बेटर ऑप्शन तो यही है, एक बार इस लाइन की दिस पॉइंट से डिस्टेंस फाइंड आउट करो, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, लेट ये पॉइंट पी है आपका, तो ये पीएम डिस्टेंस लिखो। तो पीएम डिस्टेंस की अगर आप बात करोगे तो क्या करना है, माइनस सिक्स कॉमा थ्री को इसमें पुट करो, तो देखो क्या गया, माइनस के अठारह, थ्री लेने पे सिक्स प्लस वन का mod upon root A square plus B square. Yes sir, तो ये आ गया छह और एक सात, इलेवन अपॉन रूट थर्टीन। क्या होगा, eleven upon root thirteen. Similarly अगर अगले की बात करोगे आप, इसको पी डैश पॉइंट लेट कर देते हैं, तो this is P dash N. तो वंस अगेन जब पी डैश एन की बात करोगे तो ये आने वाला है बेटा थर्टीन अपॉन रूट थर्टीन, करके देख लेना आप। तो इसका मीनिंग क्या है, अपॉन में रूट थर्टीन सेम है, ये थर्टीन है इलेवन है, तो कौन सी डिस्टेंस मिनिमम है, P M greater than, sorry P M less than, P M less than P dash N. तो देन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि point on the hyperbola which is nearest to the line, तो पॉइंट कौन सा होगा, पी पॉइंट होगा। तो दिस इज माइनस के सिक्स कॉमा थ्री, तो इसका सेकंड ऑप्शन आपको फिल करना है। तो ज्योमेट्रिकली एक बार तो आप ऑप्शन को डायरेक्ट देख सकते हो, कोई बड़ा इश्यू नहीं है इसमें। चलें नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर थर्ड है। क्वेश्चन थर्ड में क्या बोला गया बेटा, if the system of equation this comma this comma this has more than three solutions then, मतलब आपको थ्री होमोजीनियस इक्वेशंस गिवन है थ्री वेरिएबल की। देखो एक बार लिखते हैं इनको, sine theta x minus y plus z equal to zero. तो अगर ये तीनों होमोजीनियस है तो इनका डेल्टा तो क्या होगा, एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट से बनने वाली determinant, determinant which is formed by coefficient of x y z is, तो इसका डेल्टा आ गया बेटा sine three theta minus one one, next में लिखोगे cos two theta फोर एंड थ्री और next is two seven and seven. ये तो इसका डेल्टा डिफाइन है। और इसके बाद delta one, delta two, delta three सारे के सारे क्या जीरो है। तो ये होमोजीनियस आपकी इक्वेशंस गिवन है, थ्री वेरिएबल की थ्री इक्वेशंस हैं। तो अगर इसका यूनिक SOLUTION हो, यूनिक SOLUTION की कंडीशन तो क्या होगी, delta not equal to zero. और अगर क्या हो, infinite many solution, infinite many solution, इसके अंदर नो SOLUTION की तो बात करने की जरूरत नहीं है अपन को, क्योंकि सीधी सीधी बात है यूनिक SOLUTION में क्या होगा, अगर डेल्टा नॉन जीरो है, क्योंकि अपन क्या लिखते हैं, एक्स की वैल्यू क्या होगी बोलो, delta one upon delta, Y की value delta two upon delta and Z is delta three upon delta. तो बेटा जब delta one, delta two, delta three zero है और ये आपकी नॉन जीरो है, तो then x zero होगा, वाई भी जीरो होगा और जेड भी आपका जीरो होगा। समझे मेरी बात को, क्योंकि डेल्टा नॉन जीरो है, zero upon something is zero, तो एक SOLUTION तो इसका जीरो जीरो आने आना मस्ट है ना। देखो जीरो जीरो ऑलवेज क्या करेगा, सेटिस्फाई। तो इस केस में नो SOLUTION की तो बात ही मत करो आप। तो इसके बाद आप क्या बोलोगे कि यूनिक SOLUTION में तो आ जाएगा delta not equal to zero. और इनफाइनाइट मेनी SOLUTION का मीनिंग क्या है, मोर देन, इसमें मोर देन या तो SOLUTION वन होंगे या फिर मोर देन टू बोल सकते हो, टू SOLUTION हो या थ्री SOLUTION हो। तो इसका मीनिंग इस केस में इसका डेल्टा जीरो होगा। यूनिक SOLUTION का मीनिंग है ओनली वन SOLUTION, और इसका वन SOLUTION एक ही होगा जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो, तो ये तो आ जाएगा डेल्टा नॉन जीरो पे। इसके अलावा जितने भी SOLUTION उसको क्या बोलना है, इनफाइनाइट मेनी SOLUTION बोलना है अपन को, ठीक है। तो इस केस में जब डेल्टा को जीरो करोगे, डेल्टा का मतलब this part को जीरो, तो जब आप इस डिटरमिनेंट को सोल्व करोगे तो कुछ नहीं करना, उस डिटरमिनेंट में साइन थ्री थीटा और कॉस टू थीटा दोनों आने वाले हैं। वो आने के बाद साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला अप्लाई करो और कॉस टू थीटा का फॉर्मूला भी साइन की टर्म में अप्लाई करोगे आप, तो then it is become cubic in sine theta. ये साइन थीटा में बनेगी क्यूबिक, और उस क्यूबिक इक्वेशन को जब आप सोल्व करोगे बेटा तो उससे साइन थीटा की दो वैल्यू आती है, एक तो साइन थीटा आएगा जीरो और एक साइन थीटा आता है वन बाई टू। ये गुणा भाग आप करोगे, सिंपल सी बात है। तो इससे तो थीटा आ जाएगा जीरो पाई, क्योंकि जो ऑप्शंस गिवन है उसमें थीटा जीरो से पाई की बात की गई है, और साइन थीटा की वैल्यू वन बाई टू कब होती है, pi by six comma five pi by six पे। तो मैं थीटा जीरो से पाई की बात करता हूं आपको, तो देखो फर्स्ट ऑप्शन में क्या बोला गया है, तो this equation has more than three solution, तो उस केस में साइन थीटा जीरो और साइन थीटा वन बाई टू होना चाहिए, तो इस केस में इसके मोर देन थ्री SOLUTIONS होंगे। Only for three integral value जब जीरो से पाई, ये तो गलत है। ये कह रहा है कि थीटा अगर जीरो से पाई है तो क्या थीटा की थ्री इंटीग्रल वैल्यू होंगी क्या? नो। अगर थीटा को आप जीरो से पाई मानते हो तो एक तो थीटा जीरो आ रहा है तो ये तो इंटीग्रल है, बाकी जो थ्री थीटा है ये इंटीग्रल नहीं है, तो ये बात तो गलत हो जाएगी आपकी, ठीक है ना। तो ये टिक नहीं करना अपन को। उसके बाद four no value of theta, ये भी रॉन्ग ऑप्शन होगा। Three different values of sine theta, no, sine theta की ओनली टू डिफरेंट वैल्यूज है, zero and one by two, क्योंकि जब आप इस साइन में क्यूबिक को सॉल्व करोगे तो दो वैल्यू ये हैं, एक साइन थीटा की वैल्यू उसकी रेंज से बाहर होगी तो इसको अपन को नेग्लेक्ट करना है, ठीक है, चलें। और थर्ड ऑप्शन है four infinite value of theta, yes sir, अगर थीटा का इंटरवल डज नॉट कंसीडर तो देन साइन थीटा की वैल्यू जीरो और one by two infinite theta के लिए पॉसिबल हो सकती है, तो देन इसका फोर्थ ऑप्शन बच्चों करेक्ट होगा। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फोर में क्या करना है। क्वेश्चन फोर बोला गया है कि if E one and E two are eccentricities of two concentric ellipses such that foci of one lies on the other, कि वन की फोकाई सेकंड पे लाई करती है, and they have the same length of major axis, और दोनों की जो मेजर एक्सिस है उनकी लेंथ क्या है, सेम है, and E one square plus E two square आपको पी गिवन है, तो बताओ पी की वैल्यू किससे ग्रेटर या लेस होगी। तो देखो क्या करना है इस क्वेश्चन में, इसमें टू पॉसिबिलिटीज है, अपन वन बाई वन बात करते हैं, केस फर्स्ट और केस सेकंड की। केस फर्स्ट तो मैंने क्या लेट किया देखो ब्लैक बोर्ड पे सभी, और वो सिंपल केस है। एक Ellipse तो आपने ये लेट किया, कॉन्सेंट्रिक का मतलब है जिसका सेंटर सेम हो, तो लेट मैंने दोनों का सेंटर जीरो जीरो लेट किया, तो ये क्या होगा minus a comma zero, this is let a comma zero, ये इसकी फोकाई है minus a comma zero a comma zero, ठीक है ना। तो इसकी इसेंट्रिसिटी अपन ई वन लेट करते हैं, ये Ellipse है बेटा आपका ई वन, और क्वेश्चन में बोला गया कि सेकेंड Ellipse की फोकाई फर्स्ट पे लाई करती है या फर्स्ट की सेकंड पे लाई करती है। तो अपन एक काम करते हैं कि फर्स्ट Ellipse की जो फोकाई है वो सेकंड पे लाई करती हैं, और सेकंड Ellipse की मेजर एक्सिस और फर्स्ट Ellipse की मेजर एक्सिस सेम है। तो अगर आपने सेकंड Ellipse ऐसे लेट किया तो ये भी पॉसिबल हो सकता है ना। बोलो इस समझ में आया कि नहीं आया, हो सकता है ये प्रॉपर बनाना डायग्राम। तो इस बार इसकी मेजर एक्सिस ये है और माइनर एक्सिस क्या होगी, ये होगी ना, क्योंकि ये इसी पॉइंट से पास होता minus a E one comma zero और ये आ गया a E one comma zero. First की Ellipse इसेंट्रिसिटी आपने ई वन लेट की है, यस सर। ये आने के बाद देखो क्या करें अपन, सीधा सेकेंड Ellipse की इसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। फर्स्ट की इसेंट्रिसिटी क्या होगी, लिख सकते हो आप चाहो तो, E one square equal to one minus B square upon A square. ये पॉइंट लेट आपका जीरो कॉमा बी है, यस सर। सेकेंड की इसेंट्रिसिटी की में देखो क्या करोगे, ई टू स्क्वायर का फॉर्मूला लेट करो one minus वन माइनस ऊपर कौन आएगा, बी स्क्वायर का meaning length of semi major axis, तो इसकी सेमी मेजर एक्सिस कौन है, ये है ना, तो इसकी लेंथ होगी A E, yes sir, A E one, तो ये आ गया A square E one square upon A square का meaning length of semi minor axis का स्क्वायर। तो बेटा इसकी जो सेमी मेजर एक्सिस है, ये तो क्या सेमी माइनर एक्सिस की लेंथ, तो माइनर एक्सिस की ये है, तो ये तो हो जाएगा ए ई वन का स्क्वायर आ गया, अपॉन में क्या होगा, ए स्क्वायर कौन है, माइनर एक्सिस की लेंथ के हाफ का स्क्वायर, सॉरी मेजर एक्सिस की लेंथ के हाफ का स्क्वायर। तो मेजर एक्सिस कौन सी इसकी, this part, और मेजर एक्सिस दोनों की सेम है, दोनों की लेंथ सेम है, तो ये भी आपकी लेंथ टू ए होगी, तो इसको वंस अगेन जीरो ए लिख सकते हैं और इसको जीरो कॉमा माइनस ए, तो इसको भी ए स्क्वायर लोगे तो then इससे आ गया E two square equal to one minus E one square, तो इसके अकॉर्डिंग तो आ गया E one square plus E two square equal to one, तो then P आपका आ गया वन। तो ये इसका फाइनल आंसर नहीं है, पी इक्वल टू वन आ गया, तो इसके अकॉर्डिंग तो इसका कौन कौन से ऑप्शंस करेक्ट हो सकते हैं, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो सकता है, सेकंड ऑप्शन हो सकता है, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो सकता है, ठीक है ना, वन टू थ्री ऑप्शंस। पी की वैल्यू को पुट करोगे जब आप, P greater than equal to zero, P one आ रहा है इससे, ठीक है ना। अब सेकंड केस क्या है उसको देख, थोड़ा केयरफुली देखना आप। केस सेकंड में क्या करो, क्वेश्चन में एक बात बोली गई है कि इन दोनों Ellipse की, दोनों Ellipse कॉन्सेंट्रिक हैं और दोनों के मेजर एक्सिस की लेंथ आपकी सेम है। तो इस बार क्या करो, एक Ellipse तो आप यही लेट करो और सेकेंड Ellipse को आप क्या लेट करो, ऑब्लाइक Ellipse, मतलब किसी एंगल पे लेट करते हैं एक्सिस के साथ। तो देखो ब्लैक बोर्ड पे वंस अगेन, ये तो आपका first ellipse as it is है, this is a comma zero, ये माइनस के ए कॉमा जीरो, इसेंट्रिसिटी इसकी ई वन है, ध्यान रखना, ये Ellipse है आपका ई वन। यस सर। अब देखो सेकेंड Ellipse को कैसे लेट करना है, जो सेकेंड Ellipse है वो क्या होगा, किस एक्स एक्सिस के साथ किसी एंगल पे लेट करो जिसका सेंटर तो जीरो जीरो है, तो सेंटर को जीरो जीरो लेट करोगे आप, तो सेकेंड Ellipse को क्या करते हैं अपन, किसी एंगल पे लेट करते हैं ऐसे। सिंपल सी बात ये कि उसकी मेजर एक्सिस की लेंथ सेम है, तो आप ये मानो कि इस Ellipse को आपने थीटा एंगल पे रोटेट कर दिया, तो मेरे को अगर मेजर एक्सिस की लेंथ सेम माननी है तो क्या करोगे कि ये जो सेकेंड Ellipse की एक्सिस है इसी को मेजर एक्सिस सेलेक्ट कर लेते हैं। ये मेजर एक्सिस है तो क्या होगा, इस मेजर एक्सिस की लेंथ आपकी इस टू ए के इक्वल होगी, तो लेट इसकी मेजर एक्सिस ये मान लेते हैं यहां से लेके यहां तक। यस सर। तो सेकेंड Ellipse को जब आप ड्रॉ करोगे तो देखो सेकेंड Ellipse का डायग्राम कैसा होगा।
ये आपने सेकेंड Ellipse E two draw किया, बोलो यस और नो। इसको थोड़ा डार्क कर देते समझाने के लिए प्रॉपर। तो इस सेकेंड Ellipse की जो मेजर एक्सिस है वो कौन सी, this part, तो इसकी लेंथ भी क्या होगी, टू ए होगी। इसकी लेंथ क्या है, टू ए। ये अपन ने मेजर एक्सिस लेंथ की है, क्योंकि ये अगर इसकी मेजर एक्सिस होगी तो then क्या होगा, ये इसकी मेजर एक्सिस है। तो क्वेश्चन ने क्या बोला गया है, एक की फोकाई दूसरे पे लाई करती थी, एक काम करो ना, ये इसकी मेजर एक्सिस है तो इसकी फोकाई कौन होगी, इस पे लाई करा दो उनको, ये लो इसकी फोकाई मैं ये मान लेता हूँ, बोलो हाँ है ना, नहीं आई बात समझ में। ई टू की मेजर एक्सिस आपकी इसके अलोंग है, और ये लेट कर देते कि ई टू की foci lies on the E one, कि ई टू Ellipse की फोकाई ई वन Ellipse पे लाई करती है, तो इस ई टू Ellipse की जो फोकाई वो कौन सी होंगी, this part है this part, ये इसकी फोकाई होंगी। और देखो इसकी फोकाई की लेंथ क्या होगी, सिंपल सी बात ये है कि ये लेंथ आपकी आ, कितनी है बोलो, टू ए, तो ये लेंथ आपकी टू ए है, तो बेटा इसकी लेंथ अगर टू ए, अरे एक बात बताओ, इसकी लेंथ अगर टू ए तो इसकी फोकाई क्या मानते हैं, A E one comma zero minus A E one comma zero, तो लेंथ तो इसकी भी सेम है ना, तो इसकी लेंथ सेम है, तो देखो ब्लैक बोर्ड पे ये वैल्यू क्या होगी, ये वैल्यू बताएं आप क्या होगी, टू ए ई टू, क्योंकि इस टोटल लेंथ अगर टू ए है, मेजर एक्सिस की लेंथ अगर टू ए है, तो बोथ फोकाई के बिटवीन डिस्टेंस क्या होगी, तो बोथ फोकाई के बिटवीन डिस्टेंस क्या होती है, two A E two, two A E बोलते हैं ना, तो सेकंड के लिए ई टू लेट करो, तो ये टोटल लेंथ अगर इसको कुछ नेम लेट कर देते हैं S one comma S two, तो एस वन एस टू का जो प्रोडक्ट है वो क्या होगा, sorry length of both foci between is two A E two, yes sir और नो। मेजर एक्सिस की लेंथ आपकी टू ए है, तो बोथ फोकाई के बिटवीन डिस्टेंस क्या होगी, टू ए ई टू। तो then ये इसका सेंटर है ओ, तो आप क्या बोल सकते हो कि जो ये लेंथ है ये क्या होगी, ए ई टू। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ये लेंथ अगर ए ई टू है तो बताओ इस पॉइंट एस टू को क्या मान सकता हूं, ये लेंथ अगर आर है, ये एंगल थीटा है, तो ये पॉइंट क्या होगा, R cos theta comma R sine theta, yes sir. और आर क्या है, ए ई टू, तो then आप पॉइंट एस टू को क्या लेट कर सकते हो बोलो, A E two cos theta comma A E two sine theta. बताओ इसमें किसी को डाउट है क्या? ये पॉइंट एस टू लेट किया आपने, A E two cos theta comma A E two sine theta. After that क्या करना है, देखो अपन फर्स्ट Ellipse की इक्वेशन लेट करते हैं, X square upon A square पर Y square upon B square equal to one. तो देखो ब्लैक बोर्ड पे X square upon A square plus Y square upon B square equal, ये आपका फर्स्ट Ellipse है। तो आप क्या बोलोगे कि foci of the second ellipse lies on the first ellipse, मतलब point S two lies on the ellipse E one, ये आपके Ellipse ई वन की इक्वेशन है। तो एस टू पॉइंट को मैं इस पे लाई करा सकते तो करा देते, अपना क्या जा रहा है। तो देखो क्या आएगा इसके बाद, इस फर्स्ट केस को इसमें से रिमूव कर देते हैं। तो then आप इस पॉइंट को इसमें पुट करोगे तो देखो क्या आ गया इसके अकॉर्डिंग, एक्स की जगह पुट करना है A E two cos theta, तो this is A square E two square cos square theta upon A square plus again is A square E two square sine square theta upon B square equal to one. Yes sir. और फर्स्ट Ellipse की इसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला क्या यूज करोगे आप, E one square equal to one minus B square upon A square. बोलो है ना। तो देखो क्या करना अपन को, अपन को E one square plus E two square की वैल्यू को चेक करना है कि वो किससे ग्रेटर और लेस होगी। तो ए स्क्वायर कैंसिल आउट, तो ये आ गया E two square cos square theta plus ये A square upon B square. तो एक काम करो आप इससे A square upon B square की वैल्यू पुट कर दो, तो B square upon A square तो क्या आ गया one minus E one square. तो इसका रेसिप्रोकल करोगे तो आपको A square upon B square मिलेगा one minus one upon one minus this part. Yes sir. और ये आ गया E two square sine square theta equal to one. अब अपन इससे क्या करते हैं, E one square plus E two square की वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं। तो देखो इस one minus E one square से इधर और वन से कर दो मल्टीप्लाई, तो इससे करने पे तो आ गया बेटा E two square cos square theta minus E one square E two square cos square theta, और वन से करोगे इसको तो plus E two square sine square theta equal to one minus के ई वन स्क्वायर। आपको वैल्यू चाहिए E one square plus E two square की, तो अपन एक छोटा सा काम और कर देते हैं, इस साइन स्क्वायर थीटा को लिख दो वन माइनस के कोस स्क्वायर थीटा। थोड़ा देखो ब्लैक बोर्ड पे क्या होगा, तो ये करोगे तो देखो क्या आ गया, सीधे लिख दें इसके बाद ये करने से आएगा E two square cos square theta minus E one square E two square cos square theta plus E two square minus E two square cos square theta equal to one minus के ई वन स्क्वायर। तो आपको E one square plus E two square की वैल्यू चाहिए, तो एक काम करो ई वन स्क्वायर को लेफ्ट में ले आते हैं, बाकी सबको राइट में अपन शिफ्ट कर देते हैं। तो बाकी सबको जब राइट में शिफ्ट करोगे तो देखो क्या जाएगा ये, इन दोनों को रखो लेफ्ट में, बाकी को राइट में। तो then this is E one square plus E two square equal to हो जाएगा, देखो सबको उधर लेके जाओ तो वन माइनस, हाँ सॉरी ये तो कैंसिल आउट हो गया, हटाओ, ये तो क्या हो गया कैंसिल आउट, तो ओनली क्या आ गया देखो, ओनली ये इधर चला गया, तो ये आ गया one plus E one square E two square cos square theta, बोलो आया ना, ठीक है ना, ये कैंसिल आउट हो गया, दिस इज पी, तो कैपिटल पी आ गया one plus E one square E two square cos square theta. तो अब आप ये देखो कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू हमेशा क्या होगी, जीरो है, जीरो से ग्रेटर, तो कॉस स्क्वायर थीटा को जीरो लोगे तो पी की मिनिमम वैल्यू वन होगी, अदरवाइज वैल्यू क्या होगी वन और वन से ग्रेटर। तो मेरे अकॉर्डिंग ये केस करोगे तो फर्स्ट केस को लिखने की जरूरत नहीं है मेरे को, आपको सोचो ना कॉस स्क्वायर थीटा की मिनिमम वैल्यू जीरो लेने पे पी आपका वन आ गया ना, और कॉस थीटा की वैल्यू जीरो कब होगी जब थीटा पाई बाई टू होगा, इसका मीनिंग थीटा को पाई बाई टू लोगे तो ये लो बन गया अपने आप, हो गया ना, थीटा को पाई बाई टू मानने पे ऑटोमेटिक अपना फर्स्ट केस इसके अंदर इनबिल्ट होगा। तो देन इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा, P greater than equal to one. तो देन आपको इसका कौन सा ऑप्शन टिक करना है, देखो सभी इसका ऑप्शन फर्स्ट टिक करोगे, ठीक है। चलो तो एक गुड क्वेश्चन है। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, क्वेश्चन फिफ्थ में क्या बोला गया है, Z one Z two Z three are complex number satisfying this part and this part, then value of Z one minus Z two का मॉड is. देखो क्या बोला गया है, आपको एक सर्किल की इक्वेशन गिवन है, z minus root three iota का मॉड इक्वल टू वन। इसका मीनिंग क्या है, ये सर्किल की इक्वेशन है z माइनस जेड नोट का मॉड इक्वल टू आर, जिसका सेंटर जेड नोट है, रेडियस उसकी वन है, तो लिख दे, तो रेडियस तो इसकी वन है और इसका सेंटर है zero comma root three. Yes sir, देखते हैं इसका यूज क्या होगा। और एक कंडीशन गिवन है आपको, और सुनो Z one Z two lies on the this circle, Z one Z two circle पे लाई करते हैं, Z one Z two Z three lies on the this circle. देखते हैं, और एक कंडीशन है, इसको लिखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, थ्री जेड वन प्लस ये रूट थ्री आयोटा है ना, इसको थोड़ी देर के लिए जेड फोर लेट कर दो, इसको लेट कर लेते हैं कि let Z four equal to root three iota. तो जेड फोर का मीनिंग क्या है, जीरो कोमा थ्री है ना, तो जेड फोर आपका एक तरीके से सेंटर हो गया, जेड फोर क्या हो गया, इसका सेंटर हो गया। तो क्या लिख सकते हो, three Z one plus Z four equal to two Z two plus two Z three. तो देखो इन दोनों का रेशियो सेम है, ये थ्री और वन फोर है आपका। तो एक काम करो, इसको समझने के लिए फोर से डिवाइड कर देते हैं। इसको अगर आप फोर से डिवाइड करते हो तो ये आ गया, बस इसमें यही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इस लाइन से, तो इसके देख के आप समझ पाओगे ये क्या है। इसका मीनिंग तो क्या है, जेड टू और जेड थ्री को इक्वल पार्ट में डिवाइड करने वाला पॉइंट है, और ये क्या है, जेड वन जेड फोर को वन रेशो थ्री में डिवाइड करने वाला पॉइंट है। ये सर मैं इसको अलग से समझा देता हूं आपको। जैसे लेट ये आपका जेड वन है, ये आपका जेड फोर है, और एक पॉइंट पी है आपका जो क्या करता है इसको वन रेशो थ्री में, तो वन इसके साथ थ्री इसके साथ अपॉन में फोर आ गया, और Z two Z three mid point है आपका। और सिंपल सी बात है, ये पॉइंट इसके इक्वल है, इसका मतलब पॉइंट पी इन दोनों का कॉमन होगा, तो then ये आपका जेड टू है और ये आपका जेड थ्री है, और ये दोनों लेंथ आपकी सेम है। और Z two Z one Z three lies on the circle, और जेड फोर क्या उसका सेंटर हो गया ना, इसका मतलब इसका जब रफली डायग्राम बनाओगे आप तो रफली डायग्राम ऐसे बनने वाला, बोलो आया ना, सही है ना। तो चलो इसको अपन प्रॉपर ड्रॉ कर देते हैं एक बार समझाने के लिए। तो उसके बाद तो सिंपल है क्वेश्चन, बस यही मेन पॉइंट है कि इसका मीनिंग क्या है। तो देखो ये इसका सेंटर है जीरो कॉमा रूट थ्री, उसके बाद ये लेट आपका जेड टू है, ठीक है ना, अपन को Z one minus Z two का मोड बताना है। ये पॉइंट आपका जेड वन है और इधर पॉइंट लेट आपका जेड थ्री है। तो क्या करना है, इसको तो कर दो इससे ज्वाइन और इसको कर देते हैं इससे ज्वाइन। अब इधर सुनो मेरी तरफ, ये Z one Z two Z three क्या है, ये सर्किल के लिए कॉर्ड है। क्या बोलो, सर्किल के लिए कॉर्ड है। ये आपकी कॉर्ड है। काम करो, इन पॉइंट को नेम दे दो A C B and D, सही है ना। तो ये कॉर्ड है और ये सरकमफ्रेंस का पॉइंट है जो सर्किल के सेंटर से ज्वाइन होगा, तो ये एंगल 90 होगा ना, यस सर। तो देखो ये समझ में आ गया कि सेंटर से जब कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो वो लेंथ सेम होती है, इसलिए कॉर्ड की कॉर्ड आपकी प्रॉपर है, मतलब एंगल 90 होगा कॉर्ड का।
ठीक है। तो ये एंगल 90 आ गया क्योंकि दोनों लेंथ सेम होंगी, इसलिए पॉसिबल है, फीजिबल है। इतना आने के बाद देखो क्या करना है मेरे को, आपको Z1 Z2 का डिफरेंस मतलब एडी की लेंथ बतानी है। इस एडी की लेंथ के लिए देखो क्या ज्योमेट्री अप्लाई करोगे, सिंपल क्वेश्चन इसके बाद तो वे। तो देखो सिंपल सी बात है, इस पॉइंट डी को सेंटर से ज्वाइन करते हैं आप, तो ये इसकी रेडियस 1 है, ये दोनों लेंथ सेम है, तो एक काम करो और कुछ, हाँ ये भी तो रेडियस होगी ना इसकी, ये भी क्या है इसकी रेडियस, सेंटर से सरकमफ्रेंस की डिस्टेंस, तो सी ए भी आपकी रेडियस है 1, और सिंपल सी बात ये है कि सी ए आपका क्या है, सी ए का रेशियो है वन रेशियो थ्री। सी ए मतलब ये जो पॉइंट है आपका पी, इसको वन रेशियो थ्री में क्या करता है, इंटरनली डिवाइड। तो then ये टोटल लेंथ मेरी 1 है, तो बेटा सीपी लेंथ क्या होगी, थ्री बाई फोर होगी ना, इसका 3 टाइम्स होगी, थ्री बाई फोर टाइम्स होगी 1 का। तो सीपी लेंथ पता है मेरे को, आपको सीडी लेंथ गिवन है, तो ये ट्राइंगल लॉ से निकाल सकते हैं डीपी लेंथ। तो बेटा डीपी लेंथ क्या होगी, अंडर ऑफ हाइपोटेनियस का स्क्वायर माइनस दिस स्क्वायर, तो then this is 1 minus nine by sixteen, तो मल्टीप्लाई करने पे डीपी आ जाएगा आपका one by sorry root seven upon four. बोलो आया ना, आ गया डीपी। डीपी आने के बाद देखो सिंपल सी बात है, आपको डीपी पता है, एपी कितना होगा इसका वन बाई फोर टाइम, तो एपी की लेंथ क्या होगी वन बाई फोर। ये लो एपी की लेंथ गिवन है, इसकी लेंथ गिवन है, तो ये क्या इसका हाइपोटेनियस हो गया ना, तो हाइपोटेनियस की लेंथ क्या होगी, this square plus this square, yes sir. तो जब इसकी स्क्वायरिंग करके ऐड करोगे तो देखो क्या आ गया, AD equal to under root of one by four का स्क्वायर प्लस लिख देते हैं AP square plus DP square. तो देन एपी स्क्वायर तो क्या होगा वन बाई सिक्सटीन और DP square is seven upon sixteen, तो then this is one by two का रूट, तो इसका फाइनल आंसर जाएगा वन बाई रूट टू, ठीक है ना। तो इस तरीके से करना है, तो मेन पार्ट इसका यही है, उसके बाद तो सारा का सारा एक ज्योमेट्री सिंपल जो इजीली अप्लाई कर सकते हो आप। चलो उसके बाद देखें next question number six is consider function f x equal to this if open bracket close bracket a to b is the range of y equal to f of fractional part x। मतलब f of fractional part x की जो रेंज है वो a to b given है आपको। एक मैट्रिक्स है a two cross two की, जिसके element a b a square b square है, मतलब टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है, इसके टोटल फोर एंट्रीज होंगी, वो कौन है a b a square b square, I J one से two, yes sir. All elements of matrix A are distinct, इसका मीनिंग ये जो चार एलिमेंट गिवन है इनमें से एक एक एलिमेंट को लेना मस्ट है, सारी एंट्रीज उसकी डिस्टिंक्ट बोली गई है क्वेश्चन में। Then the least absolute value of determinant of A, तो डिटरमिनेंट ऑफ ए की वैल्यू है उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू बताओ मिनिमम क्या होगी। मतलब पहले तो determinant of A find out करोगे और उसका मॉड लेने के बाद जो लीस्ट वैल्यू है वो आपको करनी है फाइंड आउट। तो देखें क्या करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपना एक ही होमवर्क है इसमें, f of fractional part x की रेंज चाहिए, तो बताओ f of fractional part x क्या आ गया, एक्स की जगह पुट कर दो fractional part of x, yes sir. तो इसकी रेंज करते हैं कैलकुलेट, तो कुछ नहीं करना, एक सिंपल सा पार्ट है, इसको वायलेट कर दे, दिक्कत क्या है, तो उसे भी कर सकते हो। और एक सिंपल ऑप्शन और भी है मेरे पास, अपन न्यूमीटर को डिनोमीटर के इक्वल ले आते हैं। देखो ऐसे करो, इसको वायलेट कर दो तो three fractional part of x plus three minus five, देखना बैलेंस है क्या है। तो इससे तो कर दो सेपरेट डिवाइड, फाइव से कर दो सेपरेट डिवाइड, तो देन आ गया y equal to this upon this, तो आ गया three minus five upon one plus fractional part of x, yes sir. तो then range of y is depends only fractional part of x and the value of fractional part x is zero comma one open bracket zero two close bracket zero two open bracket one. तो देन क्या करना है, फ्रैक्शनल पार्ट x की मिनी वैल्यू पुट करोगे आप तो five upon minimum is maximum और थ्री माइनस मैक्सिमम मिनिमम, मतलब फ्रैक्शनल पार्ट की मिनिमम वैल्यू पुट करने पे y आपका मिनिमम आने वाला है। तो कितना आएगा देखो, y belongs to zero put कर दो तो five upon one one, three minus one minus के टू आ गया। माइनस टू पे लगाना है क्लोज ब्रैकेट, क्योंकि माइनस टू किसकी वजह से आया, जीरो की वजह से आया। मैक्सिमम वैल्यू वन लोगे तो समथिंग अपॉन मैक्सिमम मिनिमम और constant minus minimum is once again maximum. तो वन लेने पे जाएगा फाइव अपॉन टू, तो three minus five upon two क्या जाएगा बोलो, three minus five upon two one by two आ गया लो। तो स्मॉल ए तो आ गया माइनस के टू और बी आ गया one by two, yes sir. अब क्वेश्चन ने बोला है कि, कि जो डिटरमिनेंट है उसकी चार एंट्रीज है, ए बी सी डी मान लेते हैं।
एक मैट्रिक्स लेट करो ए बी सी और डी, अपन ये मान ली रफली मानी, मैंने ध्यान रखना। तो then इसके अकॉर्डिंग इसका डिटरमिनेंट ऑफ ए क्या आएगा, ए डी माइनस के बी सी। अब ये जो फोर एंट्रीज आपको लेनी है बी सी डी किसमें से लेनी है, वो फोर एंट्रीज आपको गिवन है A comma B, A square comma B square. तो ए का मीनिंग तो माइनस टू है, बी का मीनिंग वन बाई टू है, इन दोनों की स्क्वायरिंग कर दो, ये सही है ना। टू लेने पे five upon two, six minus five, six minus five one by two, ठीक है। हाँ तो बी आ गया, स्क्वायरिंग कर दो दोनों की, तो ये आ गया फोर और ये आ गया वन बाई फोर। तो ये ए बी सी डी की वैल्यू हो सकती है। तो सबसे पहले देखो डिटरमिनेंट ऑफ ए की पॉसिबल वैल्यूज क्या हो सकती है, तो थोड़ा केयरफुली समझना। देखो अब इसमें काफी सारे केस बन सकते हैं, एक ये वैल्यू है, एक दिस पार्ट, एक दिस पार्ट, एक दिस पार्ट। देखो एक दो केस लेके बताता हूं मैं आपको। जैसे लेट आपने क्या किया, ए और डी तो माना इसको और बी सी माना इसको, तो देखो इसके अकॉर्डिंग क्या आएगा, mod A equal to minus two half four into one by four, yes sir. तो then determinant of A आ जाएगा इससे minus one minus two, yes और नो। एक केस तो मैं नहीं माना, एक थोड़ा अपन को उसको इंटरचेंज करते हैं। इस बार आपने माइनस टू के साथ वन बाई टू माना, अपन माइनस टू के साथ फोर। आगे एक बात सुनो, अगर आप उल्टा मानोगे फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उल्टा मानोगे आप तो ये ये वैल्यू वन है, ये माइनस वन है, तो उल्टा मानने पे डिटरमिनेंट ऑफ ए टू हो जाएगा, ठीक है ना। लिख देते चाहो तो उल्टा मानने पे डिटरमिनेंट ऑफ ए की वैल्यू टू आती है, ये सुनो। अगला केस क्या माना मैंने, लेट इसको तो करो इससे मल्टीप्लाई और इसको करो इसके साथ मल्टीप्लाई, तो देखो then क्या आएगा determinant of A, minus two four minus eight minus this is one by eight. उल्टा मानो कुछ ही मानो, ज्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि इधर मानोगे तो माइनस के वन बाई एट, इधर प्लस के वन बाई एट, तो ये वैल्यू पॉजिटिव में बन जाएगी, तो ये आ जाएगा माइनस के सिक्सटी फाइव अपॉन एट, सही है ना, या फिर आएगी प्लस के सिक्सटी फाइव अपॉन एट। तो मेरी बात मुद्दे की सुन लो, कोई सा भी पेयर किसी के साथ लेके देख लेना। चलो मैं एक और बता देता हूं स्वेच्छा के लिए। एक बार आपने क्या किया, वन बाई टू के साथ फोर लेट किया, वन बाई टू के साथ फोर लोगे तो one by two into four आ गया, माइनस माइनस टू के साथ ले दो वन बाई फोर, तो क्या आ गया ये टू प्लस,
हाँ भाई, टीम CLC टीचिंग टीम सारी आ जाए बारह नंबर बारह करो पाँच मिनट से आप थोड़ा सा बड़े खुश हैं, बात करें।
तो मोड़े आ गया फाइव बाई टू, उल्टा करोगे तो माइनस के फाइव बाई टू होगा। तो मतलब फाइनली इससे ये कंक्लूजन आने वाला है कि जब ये डिटरमिनेंट ऑफ ए की वैल्यू है, इनका जब मॉडुलस हो गए, आपको क्या होना है, इसके एब्सोल्यूट वैल्यू की मिनी वैल्यू बतानी है। तो जब इनका मॉड लोगे, मतलब मॉडुलस वैल्यू की बात करोगे, तो सबसे लीस्ट मॉडुलस वैल्यू टू आने वाली है। इसका मॉड लोगे तो वैल्यू टू होगी, इसका मॉड लोगे तो सिक्सटी फाइव बाई एट होगा, तो सबसे लीस्ट वैल्यू आपकी 2 ही होगी। रिमेनिंग कोई भी पेयर जब लेट करोगे तो वैल्यू उसकी ऑलवेज क्या करेगी, इंक्रीज करने वाली है, ठीक है। तो उसने यही पूछा गया कि then least absolute value of determinant of A is, तो देन इसका आंसर 2 आपको फिल करना है, ठीक है। चलें उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट पैसेज फर्स्ट। इसमें 2 क्वेश्चन है, 7 एंड 8। तो देखो पैसेज फर्स्ट में क्या बोला गया बेटा, let A Z one be the point of intersection of the curve argument of z minus 2 plus iota equal to 3 pi by 4 and argument of z plus root 3 iota equal to pi by 3। तो इसको देखते हैं पहले कि Z1 point A का मीनिंग क्या है कि जो आर्गुमेंट ऑफ दिस और आर्गुमेंट ऑफ दिस पार्ट है इनका इंटरसेक्शन पॉइंट है। तो देखो ब्लैक बोर्ड पे argument of z minus 2 minus iota equal to given है आपको 3 pi by 4 and second given है argument of z plus root three iota equal to pi by three. इन दोनों का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो आपको ए जेड वन बोला गया। तो देखो इसका मीनिंग क्या है, ये आपको पता होना चाहिए शायद कि argument of z minus z one equal to theta, इसका मीनिंग क्या है कि एक रे है जो आपकी जेड वन पॉइंट से स्टार्ट होगी बेटा और उसका एक्स एक्सिस के साथ एंगल आपको गिवन है थीटा, ठीक है। ये आपका पॉइंट जेड होगा, तो जेड माइनस जेड वन का आर्गुमेंट थीटा गिवन है, ठीक है ना। फाइनल माइनस इनिशियल का जो आर्गुमेंट है वो क्या थीटा गिवन है। तो ये रे इमिनेटिंग फ्रॉम जेड वन, एक रे आपकी जेड वन पॉइंट से स्टार्ट होगी। तो देन इसके रिगार्डिंग देखते हैं अपन क्या इसका इंटरसेक्शन पॉइंट आने वाला है। तो इसमें से क्या करना, माइनस कॉमन लो आप, तो इसका मीनिंग है कि a ray starting from two comma minus one and angle is three pi by two with the positive direction of x axis. देखो ब्लैक बोर्ड पे सभी, ये पॉइंट क्या होगा टू कॉमा माइनस वन, तो ये लो two comma minus one lies on the fourth quadrant, ये एक्स एक्सिस के लाइन ड्रॉ करो पैरेलल। अब एक रे जो इस पॉइंट से स्टार्ट होगी जिसका एक्स एक्स के साथ एंगल कितना है थ्री पाई बाई फोर, तो देन रफली डायग्राम बनाओगे तो वो लाइन आपकी ऐसे होगी, ये एंगल गिवन है आपको three pi by four, yes sir. और अगला क्या है, एक पॉइंट है जीरो कॉमा माइनस रूट थ्री, तो ये आपका जीरो कॉमा माइनस के रूट थ्री होगा क्योंकि इसका वाई कोऑर्डिनेट माइनस वन है। तो अब इस बार एंगल बोला गया है पाई बाई थ्री, तो पाई बाई थ्री एंगल लोगे तो इस पार्ट आएगा ना आपका, ये एंगल पाई बाई थ्री। तो बताओ इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट क्या हो। ये एक रफली डायग्राम है, एग्जैक्ट डायग्राम नहीं है। तो देखो जब आप इन दोनों कर्व को सोल्व करोगे तो आपको इनका इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड आउट हो जाएगा, ठीक है। तो एक काम करो सिंपल, इसको आप z को x plus iota y let कर दो कि let z equal to x plus iota y, तो देन क्या आ जाएगा आर्गुमेंट का मतलब tan inverse y upon x, तो ये आ गया टेन इनवर्स y का मतलब y कोऑर्डिनेट क्या होगा इसका, इसको लिख लेते हैं एक बार once again, argument of x plus iota y minus two plus iota equal to three pi four, तो क्या लिखोगे tan inverse y upon x, तो लिख देते हैं टेन इनवर्स y का मीनिंग आयोटा का coefficient y plus one upon x minus two equal to three pi by four, tan inverse three pi four की वैल्यू वन होगी, तो ये आ गया y plus one upon x minus two equal to minus के वन, तो मल्टीप्लाई करने पर जाएगा y plus one equal to, तो then this is x plus y equal to one. ये तो आपकी इस लाइन की इक्वेशन है। सिमिलरली इस लाइन में देखो एक दूसरा ऑप्शन भी है, जब आपको पता है इस लाइन का स्लोप माइनस वन है और ये इस पॉइंट से पास होगी तो पॉइंट फॉर्म से भी कर सकते हो। इसको ऐसे कर लेते हैं, ये लो एक लाइन है जो जीरो कॉमा माइनस थ्री से पास होगी और जिसका एक्स के साथ एंगल कितना है सिक्सटी डिग्री, तो क्या लिखते हैं y minus y one equal to m of m का meaning root three x minus zero, तो सिंपल क्या आ गया y plus root three equal to root three x, बोलो हाँ है ना। इतना आने के बाद जब आप इसको सोल्व करोगे तो देखो सिंपल सी बात है, इन दोनों इक्वेशन को जब सोल्व करोगे ना तो इससे x की वैल्यू वन आती है, y की वैल्यू जीरो आती है, तो ये पॉइंट आ गया आपका ये, ठीक है, क्योंकि वन जीरो लेने पे सेटिस्फाई और x को वन y को जीरो लेने पे ये भी क्या करेगा सेटिस्फाई, मतलब ये पॉइंट इधर नहीं होगा, ये पॉइंट इसका इस जगह आने वाला है, ठीक है ना। तो पॉइंट ए जेड वन आ गया, तो इधर लिख देते हैं कि पॉइंट ए जेड वन तो क्या होगा बोलो वन कॉमा जीरो, ये तो इसका कार्यक्रम फिनिश हो गया। आफ्टर that क्या बोला गया है कि B Z two be the point of the curve this part such that Z two minus five का मॉड इज मिनिमम। तो देखो इसको रिमूव कर देते हैं इधर से एक बार, क्या बोला गया देखो जेड टू का मीनिंग है कि जो argument of z plus root three iota equal to कितना है बोलो पाई बाई थ्री, तो इससे जो कर्व था वो क्या था एक लाइन थी, और वो लाइन क्या थी देखो y minus y one equal to root three into x, तो एक कर्व आ गया y equal to root three common x minus one, चाहो तो उसको एक तरफ ले आओ, then this is root three x minus y minus root three, ये आपकी एक लाइन है। फिर क्या बोला गया जेड टू माइनस फाइव का मॉड इज मिनिमम, इसका मीनिंग क्या है Z two minus five का मोड इज मिनिमम। इसका मीनिंग क्या है? पहली बात तो जेड टू माइनस फाइव के मोड का मीनिंग क्या है? फाइव कॉमा जीरो की जेड टू से डिस्टेंस, फाइव कॉमा जीरो की जेड टू से डिस्टेंस। और क्या बोला गया है कि Z two be the point on the curve this part. Z two अगर इस पॉइंट, इस कर्व पे लाई करता है, ये कर्व कौन है? एक लाइन है। तो देखो जेड टू अगर आपका इस कर्व पे लाई करेगा root three y minus y, तो देन आप क्या बोलोगे कि पॉइंट फाइव कॉमा जीरो की जेड टू से डिस्टेंस मिनिमम चाहिए, मतलब इस लाइन से इसकी डिस्टेंस चाहिए मिनिमम। तो बताओ ये पॉइंट आपको बोला गया है जेड टू, इस पॉइंट को क्या मानना है? जेड टू। तो क्या करोगे, फाइव कॉमा जीरो से ये फुट ऑफ परपेंडिकुलर का फॉर्मूला अप्लाई करो, x minus x one upon a equal to y minus y one upon b equal to minus point put करो upon a square plus b square, याद होना चाहिए सबको। तो देन क्या आ गया देखो, ये पॉइंट एक्स वाई है लेट, तो आप क्या लिख सकते हो बोलो, x minus five upon a, a is root three coefficient of x equal to y minus zero upon coefficient of y is minus one, yes sir, minus five zero put करो तो ये आ गया five root three minus zero minus root three, तो फोर रूट थ्री आ गया ना, अपॉन में आ गया a square plus b square, this is also four, four से फोर चला गया। तो इन दोनों को पकड़ोगे आप तो क्या आ गया, x equal to x minus five equal to minus root sorry root three, तो देन एक्स तो आ गया बेटा टू। एक्स टू आने के बाद जब आप इन दोनों को पकड़ोगे तो माइनस माइनस प्लस, तो वाई आ जाएगा रूट थ्री, तो देन आपका जेड टू पॉइंट आ जाएगा two comma root three. Z two point क्या होगा बोलो, two comma root three. Z two point आने के बाद ये पॉइंट बी बोला गया क्वेश्चन में। सी पॉइंट क्या बोला गया है, सी इज दी या Z three is the centre of the circle, तो सर्किल का सेंटर क्या है फाइव कॉमा जीरो, तो ये लो जेड थ्री पॉइंट आ गया, सेंटर कितना बोलो फाइव कॉमा जीरो, ये लो ये आपके पास पॉइंट एबीसी गिवन है। अब अपन बात करते हैं वन बाई वन दोनों क्वेश्चंस की। फर्स्ट क्वेश्चन में तो बोला गया है इफ जेड वन, एक second sorry, if z minus z one का mod equal to one and w equal to, हाँ देखें सेवेंथ पार्ट में क्या करना है, सेवेंथ क्वेश्चन में देखो कि z माइनस जेड वन का मोड वन है, तो ये क्या एक सर्किल है जिसका सेंटर जेड वन है और रेडियस इसकी वन है। तो चलो जेड वन की वैल्यू क्या है वन है ना, तो ये आ गया जेड माइनस वन का मोड इक्वल टू वन। इसका मीनिंग क्या है, एक सर्किल है जिसका centre one comma zero radius one, मतलब इसको लिख सकते हो आप एक्स माइनस वन का square plus पॉइंट जेड इस पे लाई करेगा आपका सर्किल पे, ठीक है। और एक Complex Number है W equal to real part of z plus two. W क्या है कि z plus two का जो रियल पार्ट है वो W Complex Number है। देन W lies on, तो बताओ W किस कर्व पे लाई करता है, ये लाइन सेगमेंट ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बात करनी है कि जो W है उसका जो लोकस है वो line segment joining the two comma zero and four comma zero, circle पे लाई करेगा जिसका centre one zero, radius two up to so on, या इमेजिनरी एक्सिस पे लाई करता है। तो देखो W Complex Number के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल Z की बात करो और Z आपका इस पे लाई करता है। तो एक काम करें अपन सबसे पहले इस सर्किल पे एक पॉइंट लेट करो z equal to parametric form में। अगर सर्किल का सेंटर जीरो जीरो हो तो फिर तो पॉइंट लेट करते हो r cos theta comma r sin theta. अगर सर्किल पे पॉइंट आपका सॉरी सर्किल का सेंटर अल्फा बीटा है तो फिर पॉइंट क्या लेट करोगे, alpha plus r cos theta और y beta plus r sin theta. तो अल्फा वन है बीटा जीरो है, तो z का जो x कोऑर्डिनेट है या z कोऑर्डिनेट क्या लेट करोगे, one plus one cos theta one sin theta. Yes sir, मेरी बात दोबारा सुने, आपको सर्किल पे एक पॉइंट लेट करना है z, वो क्या होगा, alpha plus r cos theta beta plus r sin theta. तो अल्फा वन है बीटा जीरो है और आर आपका वन है, तो z आ गया one plus cos theta comma sin theta, और z यही तो हुआ ना, इसे पुट कर दो तो क्या आ गया w equal to real part of one plus cos theta, तो यह जाएगा one plus cos theta plus iota, complex format में पुट किया मैंने। तो देन आप लिख सकते हो w equal to real part of three plus cos theta plus iota sine theta. तो क्वेश्चन ने बोला गया कि w क्या है, real part of this complex number z plus two. तो z प्लस टू जो Complex Number है आपका, उसका रियल पार्ट क्या होगा, three plus cos theta, this is w। तो आप इसको लिख सकते हो इधर। तो देन इससे w आ गया थ्री प्लस कॉस थीटा। अब अपन को w का लोकस चाहिए, तो इसको दो ऑप्शन है करने के। आप चाहो तो ये कर सकते हो कि w को मान लो alpha plus iota beta equal to three plus cos theta, तो इसका अल्फा तो आ गया थ्री प्लस कॉस थीटा और बीटा आ गया जीरो। मतलब जो W Complex Number है उसका इमेजिनरी पार्ट जीरो है, तो always lies on the x axis होगा, पहली बात तो ये पता है। उसके बाद देखो एक कॉस थीटा की वैल्यू माइनस वन से वन होगी ना, तो अगर कॉस थीटा माइनस वन से वन है तो मिनिमम माइनस वन लोगे तो अल्फा आ गया टू और बाद में क्या जाएगा फोर। इसका मीनिंग जब मिनिमम वैल्यू इसकी माइनस वन लोगे तो ये पॉइंट क्या जाएगा, अल्फा टू आ गया, बीटा जीरो है। और बेटा जब कॉस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू वन लोगे तो पॉइंट आ गया फोर कॉमा जीरो, मतलब कि जो W complex number है वो lies on the x axis but उसकी स्टार्टिंग पॉइंट टू जीरो होगा और मैक्सिमम पॉइंट आपका ये हो सकता है, मतलब वो W आपका ओनली दिस पोर्शन में लाई कर सकता है। तो क्या है, ये एक लाइन सेगमेंट है जो joining the two comma zero and four comma zero, तो then इसका बेटा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। आप ये मत कर देना, बच्चे क्या करते हैं, इसका ये मोड ले लो, लो तो मोड W क्या आएगा, मोड W आ गया थ्री प्लस कॉस थीटा का मोड, और इसके अकॉर्डिंग तो आप लिख सकते हो कॉस थीटा की मिनिमम वैल्यू अगर माइनस वन लेते हो तो ये आपका टू आ गया और ये आपका फोर आ गया। तो फिर तो क्या मीनिंग इसका कि W एक सर्किल है जिसका सेंटर जीरो जीरो है, रेडियस टू और फोर से ग्रेटर है ना, ये रंग गलत आंसर है इसका, ठीक है ना। इसका लोकस इस फॉर्मेट से देखना अपन को, ठीक है। चलें तो इसके अकॉर्डिंग इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। एट पार्ट तो सिंपल है कि the area of the triangle ABC, जब आपको तीनों वर्टेक्सेस गिवन हो, ट्रायंगल के तीनों वर्टेक्सेस गिवन है, तो एरिया का फॉर्मूला क्या लिखते हैं, half x one y one one, x two y two one and x three y three one, ठीक है ना। तो वैल्यू पुट कर देना, तो then we will get the answer. तो इसका फोर्थ ऑप्शन आता करके देखना आप। चलो उसके बाद देखो question number nine and ten, passage number two. देखो बेटा पैसेज टू में क्या बोला गया है, एक सर्किल गिवन है और एक Hyperbola की इक्वेशन गिवन है, intersect at point A and B, और ये Ellipse सॉरी सर्किल और Hyperbola ए और बी पॉइंट पे क्या करते हैं, इंटरसेक्ट। तो देखो x square plus y square minus eight x, ये एक सर्किल है जिसका सेंटर तो क्या होगा फोर कॉमा जीरो और रेडियस भी क्या होगी इसकी four, centre minus g comma minus k f. और Hyperbola गिवन है आपको x square upon nine minus y square upon four equal to one. तो ये दोनों कर्व आपके पॉइंट ए और बी पे इंटरसेक्ट करते हैं, देखते हैं बाद में। तो फर्स्ट क्वेश्चन तो बोला गया कि the equation of the common tangent with positive slope, मतलब इन दोनों कर्व की कॉमन टेंजेंट आपको फाइंड आउट करनी है जिसका स्लोप कैसा बोला गया, positive, to the circle as well as the hyperbola. Yes sir. और टेंथ पार्ट में बोला गया या टेंथ क्वेश्चन में बोला गया equation of the circle with A B as its diameter, कि अगर सर, एक सर्किल की इक्वेशन बतानी है जिसमें ए बी उस सर्किल का क्या है बोलो डायमीटर। देखो क्या करना क्वेश्चन में, पहले इसका नाइन्थ पार्ट देखते हैं। तो एक बार इसका डायग्राम देखो आप, जरूरत नहीं डायग्राम की, बट कर लेते हैं।
सेंटर आपका जीरो फोर जीरो है, रेडियस फोर है, तो ये सेंटर अगर फोर जीरो है और रेडियस फोर है तो ये सर्किल क्या होगा, वाई एक्सिस को ओरिजिन पे टच करेगा। ये तो बात हुई सर्किल की। और अगर आप बात करते हो Ellipse की, Hyperbola की, इसकी ट्रांसफर एक्सिस कौन है, एक्स एक्सिस, और कॉन्जुगेट एक्सिस वाई एक्सिस है। तो इसका वर्टेक्स क्या होगा, थ्री जीरो या माइनस की थ्री जीरो, मतलब थ्री जीरो इधर होगा ना और माइनस थ्री जीरो इधर। तो इस Hyperbola को ड्रॉ करोगे आप तो वैसे ड्रॉ होने वाला है। इसकी एक ब्रांच तो इधर की तरफ ड्रॉ करोगे और सेकेंड ब्रांच उसकी लेट, एक सेकेंड सॉरी, ये Hyperbola की सेकेंड ब्रांच होगी। तो आपको ये पता है कि both diagrams are symmetric about the x axis and the y axis. तो इसका मीनिंग क्या है कि जो इस सर्किल और Hyperbola का इंटरसेक्शन पॉइंट है वो क्या होगा, symmetric about the x axis. तो इसका सिंपल मीनिंग ये है, पॉइंट ए का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो दोनों का सेम होगा ए और बी का, और वाई कोऑर्डिनेट की लेंथ भी सेम होगी। जैसे ये थ्री है, ये लेंथ अगर माना फाइव है तो एक्स कोऑर्डिनेट तो फाइव आ गया, वाई अगर टू है तो ये माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो क्वेश्चन क्या है कि ए बी को डायमीटर लेट करके सर्किल की क्वेश्चन बताओ। तो सर्किल की क्वेश्चन में क्या करोगे, अगर ए बी डायमीटर है तो ये इसका सेंटर होगा ना, तो बस एक्स कोऑर्डिनेट आ गया तो सेंटर आ गया, और ये जो वाई कोऑर्डिनेट है इसकी रेडियस होगी ना, तो इजीली कर पाएंगे अपन। तो एक तो कुछ नहीं करना, इस कर्व को दोनों को सॉल्व कर दो फटाफट से। तो कुछ नहीं करना, सेकंड पार्ट में आपको एक्स की वैल्यू चाहिए तो वाई स्क्वायर की वैल्यू पुट कर दो उसमें, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो पहले, तो फोर एक्स स्क्वायर माइनस के nine y square equal to thirty six, then ये आ जाएगा फोर एक्स स्क्वायर माइनस के नाइन। हाँ भाई वाई स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, eight x minus x square equal to thirty six. Then जब आप एक तरफ ले गया होगे तो देखो क्या आ गया, माइनस के नाइन तो प्लस के nine x square four x square thirteen x square, yes sir. और ये आ गया माइनस के सेवेंटी टू एक्स और माइनस के थर्टी। ये आपकी बनी एक्स में क्वाड्रेटिक, जिसमें एक्स की टू वैल्यूज होंगी। अब देखो इसको एक तो है क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से कर सकते हो और एक स्प्लिटिंग मेथड से कर सकते हो, फैक्टराइजेशन मेथड से। तो अपन इतना दिमाग क्यों लगाएं, जो अपने ऑप्शन है ना उसी की बात कर लो ना। इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो क्या होगा, ये होगा ना, और ये सर्किल का सेंटर है। तो इसमें देख लो ऑप्शंस जो गिवन है उसमें, जैसे सिंपल सी बात तो ये सुनो, ये जो पॉइंट है इसका सेंटर अल्फा कॉमा जीरो है, तो ये पॉइंट पॉजिटिव है, इसका मीनिंग ऑप्शन या तो फर्स्ट हो सकता है या फोर्थ। तो सिंपल सी बात है कि फर्स्ट ऑप्शन हुआ तो सेंटर आ गया छह जीरो, अगले में आएगा ट्वेल्व जीरो। तो एक बात को सोचो, ये इसको कर्व कट, ये पॉइंट कितना है बताओ आप, ये फोर है तो एट कॉमा जीरो आ गया ना। तो सीधी सीधी बात ये है कि जो इस सर्किल का सेंटर है उसका एक्स कोऑर्डिनेट फोर से तो बड़ा होगा और एट से छोटा, तो उसमें फर्स्ट ऑप्शन ही होगा हंड्रेड परसेंट आंसर, या तो ऐसे समझ सकते हो। और फर्स्ट में सेंटर आ छह जीरो, तो एक्स को छह पुट करोगे तो उसको क्या करेगा, सेटिस्फाई। मतलब इसको सोल्व करने पे एक्स की वन वैल्यू तो सिक्स आती है और एक्स की सेकंड वैल्यू आती है नेगेटिव, तो एक्स नेगेटिव तो हो नहीं सकता ना, क्योंकि इसकी जो Hyperbola की ब्रांच फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट में है, तो then इस केस में एक्स आपका पॉजिटिव होगा हंड्रेड परसेंट। तो एक्स सिक्स आ गया, तो सीधी सीधी बात है इस सर्किल का सेंटर तो आ गया सिक्स कॉमा जीरो, और एक्स को सिक्स लोगे मतलब एक्स इक्वल टू सिक्स क्या होगा, तो सिक्स आ गया ना, और six comma something lies on the hyperbola, ये सर्किल बोल सकते हो, इस वाले सर्किल में पुट कर दो आप एक्स को सिक्स, तो छत्तीस माइनस अड़तालीस, तो आपको वाई की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है ना। तो वाई आ गया तो उससे रेडियस मिल जाएगी आपके पास, ठीक है। तो उसको सोल्व करोगे तो आपका फर्स्ट आंसर आ जाएगा। ये तो सिंपल क्वेश्चन है। और इससे जो प्रीवियस क्वेश्चन है उसमें क्या है कि इन दोनों की कॉमन टेंजेंट फाइंड आउट करो विद पॉजिटिव स्लोप। तो देखो कॉमन टेंजेंट की अगर आप बात करोगे तो कॉमन टेंजेंट देखो कितनी हो सकती है, एक कॉमन टेंजेंट दोनों की इधर बन सकती है, एक इधर हो सकती है, या इधर हो सकती है, इधर हो सकती है। तो मुद्दे की बात यह है कि या तो कॉमन टेंजेंट ऐसी होगी ना पॉजिटिव स्लोप की, पॉजिटिव स्लोप की कॉमन टेंजेंट ये पॉसिबल हो सकती है एक तो जिसका स्लोप पॉजिटिव, या फिर इधर वाली पॉसिबल हो सकती है। बात समझे मेरी? टू पॉसिबिलिटी हो सकती है पॉजिटिव स्लोप की, या तो पॉसिबिलिटी इधर होगी या पॉसिबिलिटी इधर होगी। तो अपन कुछ नहीं करेंगे, सिंपल मेथड है। आप इसको पैरामीट्रिक फॉर्म से करो कि लेट जब भी टू कर्व की कॉमन टेंजेंट को फाइंड आउट करना तो क्या करोगे आप, फर्स्ट ऑफ ऑल इस Hyperbola पे पॉइंट लेट करो a sec theta comma b tan theta. तो ए इसका थ्री है, बी आपका टू है, तो then point is three sec theta comma two tan theta. और then इस पॉइंट पे टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, t equal to zero. Hyperbola के लिए टेंजेंट की इक्वेशन क्या लिखोगे, t equal to zero. तो then x x one minus y y one equal to one. तो ये आ गया finally x upon three sec theta minus y upon two tan theta equal to one. आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो चाहो तो। तो then two sec theta x minus three tan theta y minus six equal to zero. ये आपकी टेंजेंट की इक्वेशन है। आपको कुछ नहीं करना, थीटा की वैल्यू चाहिए। थीटा की वैल्यू आने के बाद अपन टेंजेंट की इक्वेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो क्या करोगे बाद में कि ये टेंजेंट है ऑल्सो टच दी सर्किल, तो सर्किल के सेंटर से डिस्टेंस इक्वल टू रेडियस, तो सर्किल का सेंटर फोर कॉमा जीरो है, रेडियस आपकी फोर है, तो फोर कॉमा जीरो से रेडियस फोर की इक्वल करोगे तो क्या होगा, पुट कर दो, तो ये आ गया एट सेक थीटा, जीरो आ गए, तो माइनस की सिक्स का mod upon root of x square का कोफिशिएंट प्लस वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट। यस सर, तो then this is four sec square theta plus nine tan square theta equal to four. एक बार टू कैंसिल, इसकी जब बोथ साइड स्क्वायरिंग कर देना, स्क्वायरिंग करने के बाद कुछ नहीं करना, टेन स्क्वायर थीटा को लिखना one plus sorry sec square theta minus one, तो then it is become quadratic in sec theta. तो सेक थीटा में क्या बनेगी क्वाड्रेटिक, उसके आप इजीली फैक्टर कर सकते हो। तो जब फैक्टर करने के बाद सॉल्व करोगे तो इससे सेक थीटा की टू वैल्यू जाती है, एक तो आती है माइनस की थ्री बाई टू और एक सेक थीटा आता है फाइव बाई सिक्स, जो भी है। तो सेक थीटा की वैल्यू ये तो हो नहीं सकती ना, तो इसमें एक ही पॉसिबिलिटी होगी, सेक थीटा आ गया माइनस के three by two, sec theta minus three by two आ गया। तो ये ध्यान रखना, इसमें कंफ्यूज हो जाते बच्चे, ये थीटा टेंजेंट का स्लोप नहीं है, ये थीटा तो क्या है, इस पॉइंट का पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट है, ध्यान रखना इस बात को। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन में बोला गया है कि इसका स्लोप पॉजिटिव है, तो इस टेंजेंट का स्लोप क्या होगा, coefficient of x sorry minus coefficient of x upon coefficient of y. तो चलो अपन पहले टेंजेंट के स्लोप की बात करते हैं। तो एक काम करो, उसको इधर से हटा देते हैं। तो क्या आएगा देखो, slope of tangent equal to minus, हाँ भाई एक्स का कोफिशिएंट कितना है, sec theta upon three upon coefficient of y minus के one by two tan theta. तो इससे फाइनली एम क्या आ गया, माइनस माइनस प्लस टू ऊपर चला गया, थ्री नीचे आ गया। इसको क्या लिखोगे, साइन अपॉन कोस, तो कोस तो चला गया प्रोग्राम से बाहर, तो ये आ गया अपॉन में साइन थीटा, ये आ गया टेंजेंट का स्लोप है। तो m equal to क्या आ गया, two upon three sine theta. अब आप खुद सोचो, क्वेश्चन में स्लोप को पॉजिटिव बोला गया है, इसका मतलब साइन थीटा पॉजिटिव होगा। तो साइन थीटा पॉजिटिव है तो थीटा या तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा या थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट में होगा। क्या होगा, थीटा या तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा या थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट में। तो सीधी सीधी बात है, क्वेश्चन में आपको गिवन है सेक थीटा की वैल्यू माइनस की थ्री बाई टू, तो उस पर ध्यान देना ही नहीं मेरे को। इससे सिंपल आप ट्राई, अपन को तो थीटा की वो वैल्यू लेनी है जब साइन थीटा पॉजिटिव आना चाहिए, सिंपल सी बात है। अपन तो स्लोप पे काम करना है ना, तो उससे देखो ब्लैक बोर्ड पे इसके ट्राइग्राम की बात करोगे आप, ये थीटा है, ये थ्री है, ये टू है, तो this is root five.
तो एक बात सिंपल सी बात ये करो ना, अपन को साइन थीटा की वैल्यू पॉजिटिव लेनी है, तो थीटा ऑटोमेटिक क्वाड्रेंट में लेट करोगे ना आप, भाई इसके अकॉर्डिंग तो आपको लग रहा है साइन सेक थीटा नेगेटिव आ रहा है, तो आगे कोई बात नहीं, वो तो मैथमेटिकली सॉल्व किया है, बट अपन को थीटा उस टाइप से लेट करना है कि मेरा साइन थीटा पॉजिटिव आना चाहिए। तो थीटा फर्स्ट और सेकंड में हो सकता है, तो है ना कि सेक थीटा नेगेटिव आ रहा है, तो सीधी सीधी बात है थीटा इस क्वेश्चन में सेकंड क्वाड्रेंट में रहा होगा, तो थीटा सेकंड क्वाड्रेंट में आ गया तो हो गया ना sine theta positive, yes sir. तो सेकंड क्वाड्रेंट में सेक थीटा नेगेटिव होगा और साइन थीटा पॉजिटिव है, और सेकंड क्वाड्रेंट में अगर साइन थीटा पॉजिटिव है then इस टेंजेंट का जो स्लोप है वो पॉजिटिव होगा। तो इससे देखो एम क्या आएगा बताओ रे, साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी रूट फाइव अपॉन थ्री, तो ये जाएगा टू अपॉन रूट फाइव। ये आ गया टेंजेंट का स्लोप, ये मेरा टेंजेंट का स्लोप है। अब आपको टेंजेंट का स्लोप पता है तो बस स्लोप की वैल्यू पुट कर दो, उसमें दिक्कत क्या रही है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन को सोल्व करना है। ये टेंजेंट का स्लोप आ गया, और अब टेंजेंट का स्लोप आ गया तो आप उससे भी कर सकते हो, अरे इसमें वैल्यू पुट कर सकते हो। अगर टेंजेंट का स्लोप आ गया तो टेंजेंट का स्लोप आ गया तो क्या करना चाहिए बोलो, सीधी सीधी बात है, टेंजेंट का स्लोप पॉजिटिव है तो ये पता चल गया ना कि थीटा मेरा सेकेंड क्वाड्रेंट में होगा। ऐसे क्या पता चला फाइनली कि थीटा मेरा सेकेंड क्वाड्रेंट में है, तो थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट में है तो आपको कहां चला गया ये लो, इसमें सेक थीटा और टेन थीटा की तो वैल्यू पुट करनी है ना, तो सेकेंड क्वाड्रेंट में सेक थीटा तो नेगेटिव होगा ही होगा, वो कितना है माइनस की थ्री बाई टू, और साथ ही साथ टेन थीटा भी सेकेंड में नेगेटिव होगा, तो टेन थीटा की वैल्यू वंस अगेन नेगेटिव होगी root five by two, yes और नो। सेक और टेन थीटा की वैल्यू को अपन इसमें पुट कर देते हैं तो आपके पास टेंजेंट की इक्वेशन फाइंड आउट हो जाएगी विद पॉजिटिव स्लोप। तो करें पुट, तो सेक थीटा को लोगे माइनस के थ्री अपॉन टू, तो क्या आ गया बोलो रे, minus three x two cancel, minus minus plus three root five by two y और माइनस के सिक्स इक्वल टू जीरो। तो सबसे पहले तो थ्री हटाओगे तो क्या आ गया, टू आ गया, और टू से मल्टीप्लाई करो माइनस से मल्टीप्लाई, तो देन दिस इज बोलो थ्री एक्स माइनस के root five by plus four equal to zero, ठीक है ना। तो ये फाइनल आंसर आएगा आपका। तो इस तरीके से क्वेश्चन को करना, ठीक है। तो लेंथ ही नहीं है, सिंपल है बस, ये तो लिखने में लेंथ ही हो गया, बट तो इसके अकॉर्डिंग इसका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा और टेंथ क्वेश्चन का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। चलो उसके बाद बात करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया है, लेट आपको मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी गिवन है, ए और बी आपके नेचुरल नंबर है, ठीक है। तो ऑप्शंस बोले गए कि there exist exactly one B Such that A B equal to B A, infinite many B, A B equal to B A, there exist finite number of B such that A B equal to B A, और ए दिस पार्ट और बी दिस पार्ट है तो मतलब ए आपका वन है, बी भी आपका वन है, जीरो से पाई बाई टू में, तो A B equal to B A, मतलब सारे ऑप्शंस को वन बाई वन देखना है अपन को। तो सबसे पहले एक काम करो ना, इसमें ए बी और बी ए का मल्टीप्लाई देखते हैं। तो देखो ए बी क्या आएगा, कर दो तो टू मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई one two three four A zero zero B, तो इससे आ गया ए बी का मल्टीप्लाई is, ये टू बाई टू की मैट्रिक्स होगी रो बाय कॉलम, तो ए आ गया, इसको इससे किया तो जीरो, ये टू बी, इससे करोगे तो ये थ्री ए और इससे किया तो फोर बी, ये तो आ जाएगी ए बी। फिर अगर बात करते हैं बी ए की, तो बी ए में क्या करना, उल्टा, पहले इसको इससे करो तो इसको दोबारा लिख देते हैं समझने के लिए, पहले ए बी लिखना है तो ए जीरो जीरो बी, ठीक है, और नेक्स्ट क्या लिखोगे बोलो, one two three four, one two three four. तो जब इसके अकॉर्डिंग बोलोगे तो then B A is row by column, तो ए जैसे टू ए, ये थ्री बी होगा और ये फोर बी होगा, तो A B equal to B A given है। तो देखो ब्लैक बोर्ड पे करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स आर इक्वल, तो ए तो एक इक्वल हो गया, नो प्रॉब्लम, फोर बी आपका फोर बी इक्वल आ गया, नो प्रॉब्लम, इससे आ जाएगा two A equal to two B और three A equal to three B, then finally इससे आ गया ए इक्वल टू बी। इससे फाइनली कंक्लूजन क्या आ गया, ए आपका बी के इक्वल होगा। तो ए अगर बी के इक्वल है तो देखो देन आप लिख सकते हो मैट्रिक्स बी क्या होगी, ए जीरो जीरो ए, बोलो ये सुनो। तो देखो one by one, there exactly one B, no, ये तो ए और बी के ऑल नेचुरल नंबर को क्या करेगा, सेटिस्फाई, तो देन इसका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। थर्ड ऑप्शन अगेन रॉन्ग है ना, एग्जैक्टली फाइनाइट भी, नो फाइनाइट भी नहीं, वो इनफाइनाइट भी होंगे, काफी सारे भी हो सकते हैं इनफाइनाइट। और ए अगर मैंने sine square theta cos square theta one माना, क्वेश्चन ने बोला है ए आपका बी के इक्वल है ना, तो देखो sine square theta cos square theta भी वन होगा और sec square theta minus tan square theta भी वन होगा, तो देन इसका फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन बच्चों करेक्ट होगा। इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन था। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या बोला गया है, इसी में देख लो यहीं पे, a square matrix A has its determinant value of one. एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, स्क्वायर मैट्रिक्स का मीनिंग उसका डिटरमिनेंट अपन कैलकुलेट कर सकते हैं, तो स्क्वायर मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट आपको वन गिवन है। Then which of the following has its determinant value equal to one, मतलब कौन कौन से ऑप्शन में उनके डिटरमिनेंट की वैल्यू वन होगी। तो देखो वन बाई वन ऑप्शन से देखो, पहला ऑप्शन है माइनस ए, तो माइनस ए का डिटरमिनेंट क्या आएगा, माइनस वन की पावर एन। बच्चे जल्दीबाजी में क्या माइनस वन का माइनस ए का मोड मोड ए लिख देते हैं, ये पढ़ा होगा आप सबने।
के ए का डिटरमिनेंट क्या आएगा, के की power n determinant of A, तो के आपका माइनस वन की पावर एन आ गया। तो देखो सिंपल सी बात ये है, डिटरमिनेंट ऑफ ए आपका वन है तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या आएगा, माइनस वन की पावर एन। तो एन अगर इवन है तो माइनस ए का डिटरमिनेंट वन होगा और एन ऑड है तो माइनस वन, तो ये ऑलवेज वन के इक्वल नहीं होगा, तो ये ऑप्शन तो होगा इसका रॉन्ग। इसने करेक्ट ऑप्शन पूछा गया। A inverse, simple, A inverse का डिटरमिनेंट क्या होगा, ये सबने पढ़ा होगा, वन अपॉन मोड ए, ये लिख सकते हैं ना, A into A inverse equal to I, तो determinant of A A inverse का मोड इज वन, तो then determinant of A determinant of A inverse one, तो दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल है तो इसकी वैल्यू भी वन होगी, ठीक है। चलें, तो ये ऑप्शन करेक्ट होगा। थर्ड ऑप्शन में बोला गया एडजॉइंट ऑफ ए, तो एडजॉइंट ए के डिटरमिनेंट की वैल्यू क्या होती है, मोड ए की पावर एन माइनस वन, तो मोड ए आपका वन है तो एन कुछ भी होना वैल्यू हमेशा वन होगी, तो ये भी ऑप्शन करेक्ट होगा। और अगला है ओमेगा ए का डिटरमिनेंट, तो दोनों पे सेपरेट मोड लगा सकते हैं क्योंकि ओमेगा तो एक कांस्टेंट है, तो ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, माइनस के one plus root three iota by two, तो मोड ओमेगा आपका वन होगा और मोड ए भी आपका वन है, तो then इसका फोर्थ ऑप्शन भी करेक्ट होगा। तो इसका सेकंड, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन बच्चों करेक्ट होगा। चलें उसके बाद थर्ड क्वेश्चन रीड करें। Let A skew symmetric matrix capital A, एक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स बोली गई है capital A, satisfying the relation A square plus I equal to zero. I और ओ आपकी आइडेंटिटी और नल मैट्रिक्स है, तो then A is, ए क्या हो सकती है, never an idempotent matrix, orthogonal matrix होगी, इज ऑफ इवन ऑर्डर कि मैट्रिक्स ए का जो ऑर्डर है वो ऑलवेज इवन होगा, no such A exist whose entries are real, मतलब जिसकी एंट्री रियल नहीं होंगी देखना है। तो चलो देखते हैं। पहले तो बोला गया ए इज स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, तो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की कंडीशन क्या होती है, ए इक्वल टू माइनस के ए ट्रांसपोज। तो क्या लिख सकते हैं इसको, दोनों तरफ मोड़ लोगे तो क्या आएगा, तो ये पता होगा डिटरमिनेंट ऑफ ए, इसमें दोबारा वही माइनस वन की पावर एन, तो डिपेंड करेगा एन पे। इफ अगर एन आपका ऑड है तो माइनस वन, और ये मैंने पढ़ा है कि डिटरमिनेंट ऑफ ए और ए ट्रांसपोज का डिटरमिनेंट सेम होगा, तो इस केस में तो डिटरमिनेंट ऑफ ए आपका जीरो हो जाएगा। और अब अगर एन ऑड है तो ऑलवेज ट्रू होगी बात, एन अगर ऑड है तो आपकी ऑलवेज इसके रिलेशन के अकॉर्डिंग।
अगेन क्या बोला गया है, एक लाइन और गिवन है कि A square plus I equal to zero. तो एक सिंपल सी बात है सुनो, A square equal to minus I आ गया ना, तो अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए आपका जीरो है तो ये कंडीशन कभी फुलफिल हो ही नहीं सकती, क्योंकि अगर मैं इसका दोनों तरफ डिटर्मिनेंट लेता हूं तो क्या जाएगा, माइनस वन की power n determinant of identity matrix, ये आ गया ना। तो अब आप बताओ आपने क्या किया, इसका डिटर्मिनेंट लिया तो A square equal to minus A है, तो ए स्क्वायर अगर आपका माइनस ए है, आप सिंपल सी बात देखो ना, मैं लिख सकता हूं ना ए स्क्वायर का मीनिंग क्या है, माइनस वन जीरो जीरो वन। तो अब तो निकाल सकते हैं डिटर्मिनेंट, क्या दिक्कत है, तो क्या आएगा ये माइनस वन आएगा इसके अकॉर्डिंग। तो ये माइनस वन मत लिखो, इसका ऑर्डर मानना पड़ेगा कि ऑर्डर इवन या ऑड है, तो डिपेंड करेगा कि इसका ऑर्डर ये सॉरी माइनस वन है, तो अगर इसका ऑर्डर टू है तो वैल्यू प्लस वन होगी, ऑर्डर थ्री है तो माइनस वन होगी, फोर है तो one, again minus one up to so on. इसका मीनिंग डिटरमिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर माइनस वन की पावर एन है, तो then n must be even. तो अगर ये इवन होगा तो डिटरमिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर वन आ गया, तो ए के डिटरमिनेंट की वैल्यू क्या होगी, प्लस माइनस वन, तो then n must be even, तो एन का इवन होना मस्ट है, सॉरी इवन था, तो फिक्स हो गया कि एन इवन है, तो then ये कंडीशन रॉन्ग होगी, क्योंकि डिटरमिनेंट ऑफ ए जीरो आ गया तो वो इस कंडीशन को फुलफिल नहीं करेगा। तो इसके अकॉर्डिंग इसका थर्ड ऑप्शन तो आ गया करेक्ट। आफ्टर that इसमें ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स और आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स की बात की गई है। देखो इसमें तो A square equal to minus I आ रहा है, बट आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स की कंडीशन क्या होती है, A square equal to A, तो ये तो गलत है ना, ये कैसे आ जाएगा, इससे पॉसिबल नहीं होगा कभी, तो ये ऑप्शन तो इसका रॉन्ग होगा। नेवर एन आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स तो ट्रू है, क्योंकि अपन को यही देखना है कि कौन से ऑप्शन ट्रू हैं। इवन ऑर्डर ये भी करेक्ट होगा। ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स की बात करते हैं, मतलब ए ए ट्रांसपोज अगर मेरा आई आ गया तो सेट है मामला। ए ए ट्रांसपोज की वैल्यू अगर आई आ जाती है तो उसको क्या बोलोगे, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। तो देखो ये रहा ना, ये लो, इससे एक काम करो, ए ट्रांसपोज की वैल्यू पुट कर सकते हैं माइनस ए, तो ये आ गया माइनस के ए स्क्वायर, और ए स्क्वायर की वैल्यू is minus आई, तो then this is also I. तो ए ट्रांसपोज ए आपका आई है, तो then it is orthogonal matrix. तो इसका first second third option correct है। फोर्थ ऑप्शन में अगर बोलोगे A exist whose entries are real, मतलब no such A exist whose entries are real, मतलब ये कह रहा है कि ऐसी एक भी मैट्रिक्स नहीं हो सकती जिसकी इंटीज रियल हो, मतलब उसमें जो ये ए बी सी डी होंगे एलिमेंट्स वो रियल होंगे। तो ऐसा हो सकता है आप एक मैट्रिक्स सेलेक्ट कर दो ए ऑर्डर टू की मान लेते हैं, और वो माइनस आई की इक्वल करोगे तो सारी की सारी इंटीज उसकी रियल हो सकती है। मैं सीधे एक एग्जांपल लेके समझा देता हूं ना, आपको पता है ये लो, जैसे alpha beta gamma delta let करो तो इसकी स्क्वायरिंग करने के बाद वो माइनस आई करोगे ना तो हंड्रेड परसेंट काफी सारी वैल्यूज हो सकती है जो माइनस आई की इक्वल हो सकती है, ठीक है ना। वो मैट्रिक्स लेके देख सकते हो। तो रियल इंटीज की मैट्रिक्स का स्क्वायर करने पे वो माइनस आई आ सकता है, तो ये बात ट्रू होगी। तो इसने मना किया है कि नो सच ए एग्जिस्ट, तो ये गलत बात है इसकी, ठीक है ना। तो इसका अभी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ऑप्शन भी आपको फिल करना है। चले उसके बाद क्वेश्चन फोर रीड करें। सॉरी ये क्वेश्चन थर्ड था, गलत लिखा हुआ था इधर, है ना, हाँ ध्यान रखना। क्वेश्चन फोर्थ बोला गया, एक इक्वेशन गिवन है आपको सेकंड डिग्री की, represents no locus if k less than zero, ellipse if k greater than zero, point k equal to zero and hyperbola if k greater than zero, ठीक है। तो चलो देखते हैं क्या करना है इस क्वेश्चन में। ये आपको सेकंड डिग्री की जनरल इक्वेशन गिवन है। तो सेकंड डिग्री की जो जनरल इक्वेशन है a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two a y zero. अगर सेकंड डिग्री की जनरल इक्वेशन गिवन है, थोड़ा केयरफुली समझना इस क्वेश्चन को। दो चीजें होती हैं कि जो सेकंड डिग्री की जनरल इक्वेशन है उसमें अगर एक्स वाई का कोएफिशिएंट प्रेजेंट हो, मतलब एक्स वाई की टर्म अगर प्रेजेंट है तो वो Ellipse, पैराबोला, Hyperbola होंगे आपकी जनरल, मतलब उनको अपन स्टैंडर्ड Ellipse, Hyperbola, पैराबोला में कन्वर्ट नहीं कर सकते। बट इसमें only x square y square x y की टर्म से, तो then आप इसको स्टैंडर्ड Ellipse, Hyperbola, पैराबोला में कन्वर्ट कर सकते हो। तो मुद्दे की बात ये, इसमें एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की टर्म है ना, देखो इसमें जब बात करोगे आप, अगर h square equal to a b आएगा तो पैराबोला बोलते हैं, h square minus a b negative है तो Ellipse बोलोगे, और h square minus a b positive है तो Hyperbola बोलते हैं। तो इसमें क्या है, इसको मैं कंप्लीट और स्क्वायर बना सकते हो इसको आप। तो देखो इसको ऐसे करो, two x square plus three y square minus eight x. अगर आप बात करते हो तो नॉर्मल वे में तो बच्चे क्या करते हैं, एक तरफ लाओ उससे डेल्टा चेक करो, वह डेल्टा को चेक करना थोड़ा कॉम्प्लेक्स है। डेल्टा जीरो आ गया तो pair of straight line, delta non zero आ गया तो आप h square minus a b की वैल्यू को कैलकुलेट करते हो, ठीक है ना। तो उसमें डेल्टा को मैं चेक करो, इसको मैं बिकम ए परफेक्ट इसका बना सकता हूँ। क्या करना है, एक्स में ऑल स्क्वायर बनाने के लिए टू कॉमन लो, तो ब्रैकेट में क्या आ गया एक्स स्क्वायर माइनस के फोर एक्स, इसमें इसमें कॉमन लोगे प्लस के थ्री, तो प्लस के थ्री कॉमन लेने पे आ गया once again y square minus के सिक्स वाई और plus thirty five equal to के। यस सर, तो क्या करेंगे, एक्स के कोफिशिएंट का हाफ का स्क्वायर ऐड करो, सब्ट्रैक्ट कर दो, तो प्लस फोर ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, सिक्स का हाफ थ्री स्क्वायर नाइन ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, तो देखो क्या होगा, ये ऑल स्क्वायर बन गया, इधर ये ऑल स्क्वायर बन गया, तो देखो क्या आ गया, twice of x minus two का स्क्वायर, टू से multiply, minus eight plus three into y minus three का स्क्वायर माइनस के ट्वेंटी सेवन प्लस के थर्टी फाइव is के, ये कैंसिल आउट, तो देन क्या आ गया twice of x minus two का square plus three into y minus three का होल स्क्वायर इक्वल टू के। यस सर। अब देखो सिंपल सी बात है, अगर इसमें के को मैंने जीरो मान लिया, के को जीरो मानने का मतलब क्या आ गया, this square plus this square equal to zero, तो दो होल स्क्वायर का सम जीरो कब आ सकता है, जब ये भी जीरो ये भी जीरो, तो इससे आ जाएगा x two and y equal to three, तो ये क्या है, ये एक पॉइंट हो गया ना टू कॉमा थ्री, तो इस केस में इसका आंसर होगा पॉइंट, पॉइंट आंसर बोलोगे, ठीक है। और इस केस में जब करके देखना घर जाके तो हंड्रेड परसेंट इसका डेल्टा जीरो होगा। जब आप के को जीरो लेट करके इसका डेल्टा चेक करोगे तो डेल्टा क्या होगा, पॉइंट के केस में डेल्टा हमेशा जीरो होता है, ठीक है। चलो पॉइंट बोल दो, और या फिर x इक्वल टू टू की लाइन y इक्वल टू थ्री की लाइन, इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट हो गया एक तरीके से, ऐसे मान सकते हो आप, ठीक है। तो ये एक पॉइंट की तरह बिहेव करेगा तो इसका डेल्टा जीरो होगा। और ये एक नई बात और सुन लो, इसको पॉइंट सर्किल बोल सकते हैं और पॉइंट सर्किल का डेल्टा भी जीरो होगा। बेसिकली डेल्टा नॉन जीरो है तो उसका conic section ellipse, parabola, hyperbola, circle लिखते हैं, लेकिन डेल्टा सॉरी सर्किल अगर पॉइंट सर्किल है तो उसका डेल्टा भी जीरो होगा, ध्यान रखना इस बात को। उसके बाद दोबारा देखो वंस अगेन, के अगर आपका नेगेटिव है तो नो लोकस, क्योंकि के नेगेटिव है तो दो होल स्क्वायर का सम कभी नेगेटिव आ सकता है क्या, नो, तो क्या आंसर लिखोगे, नो लोकस। और इफ के मेरा पॉजिटिव होगा तो के पॉजिटिव लोगे तो सिंपल सी बात है, के की वैल्यू पॉजिटिव कुछ ही मानो ना, it's represent the equation of hyperbola, ये Hyperbola की इक्वेशन होगी, यस सर। और इसमें देखो h square minus a b आपका नेगेटिव भी आ रहा है, h square minus a b, इसमें लिखोगे ना h square minus a b, तो एच तो जीरो है, ए आपका टू है, बी आपका थ्री है, तो h square minus a b always negative आ रहा है, तो ये एक Ellipse की इक्वेशन होगी, ठीक है ना, के पॉजिटिव हुआ तो। और Hyperbola की तो बात इसमें कभी हो ही नहीं सकती ना, क्योंकि Hyperbola के लिए प्लस माइनस में से एक प्लस या एक माइनस आना चाहिए। तो देन इसके अकॉर्डिंग इसका no locus k less than zero नहीं, हाँ के नेगेटिव है तो no locus first option correct होगा, के पॉजिटिव है तो आंसर Ellipse होगा, के जीरो है तो ए पॉइंट आंसर होगा। तो इसका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। चलें उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोला गया है, circles are drawn on chords of the rectangular hyperbola x y equal to c square parallel to the line y equal to x as a diameter। मतलब इस रेक्टेंगुलर Hyperbola की जो कॉर्ड्स हैं उनको डायमीटर लेट करके आपको क्या करना है, सर्किल्स ड्रॉ करना है, और जो कॉर्ड है वो आपकी y इक्वल टू एक्स के पैरेलल है। Yes sir. All circles passing through the two fixed point then find fixed point. क्या मीनिंग है देखो क्वेश्चन का, Hyperbola गिवन है x y equal to c square और एक लाइन गिवन है y equal to x. Yes sir. देखो इस क्वेश्चन में बेसिकली बोला क्या है, इधर आए ब्लैक बोर्ड पे, ये एक रेक्टेंगुलर Hyperbola है और एक लाइन है y इक्वल टू एक्स। अब y इक्वल टू एक्स के पैरेलल इसकी कॉर्ड्स हैं, y इक्वल टू एक्स के पैरेलल क्या है, इसकी कॉर्ड हैं, तो वो कॉर्ड कैसे होंगी, इसके पैरेलल कॉर्ड इधर भी हो सकती है यूँ, ये भी सारी की सारी कॉर्ड है, ठीक है ना। इन कॉर्ड को अगर एक सर्किल का डायमीटर लेट करते हैं तो all circles are passing through the two fixed point, ये सारे के सारे सर्किल टू फिक्स्ड पॉइंट से पास होते तो बताओ वो फिक्स्ड पॉइंट क्या होंगे। यस सर, तो कुछ नहीं करना आपको, ये जो सर्किल्स हैं क्या ये फैमिली ऑफ सर्किल्स होंगे, क्योंकि जब आप इस लाइन के पैरेलल कोई भी कॉर्ड लेट करोगे तो जो कॉर्ड है वो क्या होगी, ये वेरिएबल कॉर्ड है, तो सर्किल भी काफी सारे वेरिएबल होंगे, तो इट्स रिप्रेजेंट दी क्या, फैमिली ऑफ सर्किल। तो आपको कुछ नहीं करना, फैमिली ऑफ सर्किल की इक्वेशन को फाइंड आउट करना है। तो फैमिली ऑफ सर्किल की इक्वेशन क्या होगी, S one plus lambda S two zero या S plus lambda L equal to zero, ये दो फॉर्मेट हो सकती है फैमिली ऑफ सर्किल में। तो चलो अपन पहले फर्स्ट ऑफ ऑल इस फैमिली ऑफ सर्किल की इक्वेशन की बात करते हैं, ठीक है ना। तो क्या करोगे, देखो ये फैमिली ऑफ सर्किल है तो ये क्या है, इस सर्किल का डायमीटर है। तो अगर ये इसका डायमीटर है तो देखो इसको सिंपल करना बेटर कैसे होगा, इस पॉइंट ए को तो लेट करो x one comma y one और इस पॉइंट बी को लेट करो x two comma y two. Method दूसरा भी है, इसको पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट से भी कर सकते हो, ठीक है ना। तो पॉइंट ए बी अगर आपने लेट किया और सर्किल का ए बी डायमीटर है तो equation of circle where A B है जे डायमीटर, कि अगर सर्किल का फैमिली ऑफ सर्किल का डायमीटर ए बी है तो equation of family of circle क्या लिखोगे, equation of x minus x one diameter form में x minus x two plus y minus y one y minus y two equal to zero, ठीक है ना। तो फटाफट इसको सोल्व कर देते हैं। तो x इंटू एक्स तो आ गया x square plus y square minus x one plus x two into x minus y one plus y two into y plus x one x two plus y one y two zero. तो बस आपको इन चार क्वांटिटीज की वैल्यू पुट करनी है। तो कुछ नहीं है, ये एक्स वन एक्स टू का समेशन है, एक्स वन एक्स टू का प्रोडक्ट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करो, आप x y equal to c square, और सुनो मेरी तरफ, ये जो लाइन है इन दोनों का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है, इस रेक्टेंगुलर Hyperbola और इस लाइन का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो क्या होगा, ए और बी। तो ये लाइन क्या लेट करोगे, ये जो कॉर्ड है आपकी वो y इक्वल टू एक्स के पैरेलल इसको लेट कर दो, y equal to x plus lambda. Yes sir. तो अपन एक काम करें, पॉइंट ए और बी के x one Y one के लिए आप y को एलिमिनेट करके क्वाड्रेटिक बनाओ x में। तो चलो इसमें y की वैल्यू पुट करो, तो x into x plus lambda equal to c square, तो क्या आ गया x square plus lambda x minus c square zero. तो इसके दो रूट होंगे x one and x two, तो then x one plus x two तो आ गया माइनस के लैम्डा, और प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या जाएगा सी स्क्वायर माइनस के सी स्क्वायर। चलो पुट कर देना। एक बार क्या करो, x को एलिमिनेट करोगे तो then become quadratic in y। तो क्या लिखेंगे देखो, y इंटू एक्स, इसकी बात कर रहे हैं, तो y इंटू एक्स, x की वैल्यू क्या होगी y minus lambda. Yes sir. तो इससे क्वाड्रेटिक क्या आएगी, y square minus lambda y minus c square zero. Then इसके रूट y one y two है, तो सम ऑफ रूट तो आ गया लैम्डा और प्रोडक्ट ऑफ रूट आ गया वंस अगेन माइनस के सी स्क्वायर। चारों की वैल्यूज पुट कर देते हैं, तो then equation of family of circle क्या होगी देखो, x square plus y square, x one plus x two तो क्या है माइनस के लैम्डा, तो प्लस के लैम्डा एक्स, ये आपका लैम्डा है तो माइनस के lambda y minus c square minus c square equal zero. ये आपकी फैमिली ऑफ सर्किल की इक्वेशन है। तो इसको प्रॉपर फॉर्मेट में लिखो, x square plus y square minus के टू सी, इसको तो एक मान लिया, और इसमें से लैम्डा कॉमन लोगे तो क्या आ गया x minus y equal to zero. तो इसको देखो थोड़ा केयरफुली, ये एक सर्किल है, ये एक लाइन है, तो इसको एस लेट करो, इसको लाइन एल लेट करते हैं, तो क्या आ गया, ये आ गया S plus lambda L equal to zero. तो ये क्या है, ये फैमिली ऑफ सर्किल की इक्वेशन है, और फैमिली ऑफ सर्किल की equation is always passing through the two fixed point, और वो दोनों फिक्स्ड पॉइंट कौन है, इस सर्किल, फिक्स्ड सर्किल और लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट। तो ये सर्किल अगर एस है, ये लाइन एल है, तो सर्किल और लाइन के इंटरसेक्शन पॉइंट से कितने सर्किल पास होंगे, इन्फिनिटी सर्किल। इन सभी सर्किल को क्या बोलते हैं, फैमिली ऑफ सर्किल। तो then आप क्या करना है, इस कर्व और इस लाइन को क्या कर दो, सॉल्व कर दो, और क्या है, तो इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो क्या होंगे, फिक्स्ड पॉइंट। तो देखो एक्स स्क्वायर पर y square equal to two c square, then y equal to x, तो y को x लेने पे क्या आ गया, two x square equal to c square, then x equal to plus minus c. तो x को c लोगे तो y c आ गया, x को माइनस सी लोगे तो y minus के c आ गया। तो then इस केस में इसके टू फिक्स्ड पॉइंट होंगे, c comma c and minus c comma minus c. तो इसका फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। चलो।
ठीक है ना। हाँ, इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करना है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है। Z इक्वल टू गिवन है आपको x plus iota y and z non zero, मतलब z एक Complex Number है, वो नॉन जीरो Complex Number है। Then which of the following is true. तो देखो सिंपल क्वेश्चन है, तो z equal to x plus y iota y है, z आपका नॉन जीरो है, तो इसका मॉडुलस क्या होगा, रूट ऑफ, तो ये मॉड z क्या है, ये एक रियल नंबर है, वो भी पॉजिटिव रियल नंबर है, एक पॉजिटिव वैल्यू है, मतलब किसी भी Complex Number का जो मॉडुलस है वो क्या होगा, एक पॉजिटिव रियल वैल्यू है। तो देखो फर्स्ट पार्ट तो बहुत सिंपल है, इसने पूछा है कि इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से hundred argument of mod z dx. तो एक बात बताओ, मॉड जेड क्या है, एक पॉजिटिव वैल्यू है, तो मॉड जेड पॉजिटिव वैल्यू है, तो पॉजिटिव वैल्यू का आर्गुमेंट क्या होगा, positive value lies on the positive x axis, तो इसका आर्गुमेंट क्या होगा, जीरो होगा ना ऑलवेज। तो ये जीरो आ गया, तो सोल्व करने पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो, बोलो आया ना। तो फर्स्ट ऑप्शन तो इसका, सॉरी फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। सेकेंड ऑप्शन में क्या बोला गया देखो, real part of z zero, मतलब रियल पार्ट ऑफ जेड अगर, sorry real part of z is less than zero, इसका मतलब एक्स आपका नेगेटिव है, क्वेश्चन में एक्स नेगेटिव बोला गया, ठीक है ना। फिर आपको argument of z plus z bar की वैल्यू चाहिए, तो जेड प्लस जेड बार कितना होगा, टू एक्स हो गया ना, एक्स मेरा नेगेटिव है तो बेटा जेड प्लस जेड बार जो Complex Number है ये नेगेटिव Complex Number है। मतलब सिंपल सी बात ये कि जेड प्लस जेड बार आपका टू एक्स है, एक्स नेगेटिव वैल्यू है, तो जेड प्लस जेड बार क्या है, एक रियल वैल्यू है बट वो नेगेटिव रियल वैल्यू है, तो z plus z bar lies on the negative x axis, तो इस केस में इसका आर्गुमेंट पाई होगा ना, और जब पाई होगा तो जीरो से हंड्रेड पाई डी एक्स, तो पाई तो बाहर आ गया, तो इसकी वैल्यू क्या जाएगी हंड्रेड पाई, तो इसका सेकंड ऑप्शन भी करेक्ट होगा। फोर्थ ऑप्शन तो गलत है क्योंकि जेड बार का मोड लोगे तो वो भी तो यही आएगा ना, तो इसका भी आर्गुमेंट जीरो होगा, तो फोर्थ ऑप्शन तो रॉन्ग होगा। थर्ड में क्या करना है, z upon z bar plus z bar upon z का आर्गुमेंट देखो कितना होगा, उसको पुट कर देना। तो देखो z upon z bar plus z bar upon z, तो इसको एलसीएम लो तो क्या आ गया, z square plus mod z square, तो स्क्वायर को जेड स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, x square minus y square plus two x y iota, और जेड बार का square x square minus y square minus के टू एक्स आयोटा वाई, तो देन फाइनली आ जाएगा two x square minus two y square upon x square plus y square. Yes और नो? इसमें से टू कॉमन ले सकते हो ज्यादा से ज्यादा, अब ये z upon z bar plus z bar upon z, ये भी एक रियल वैल्यू है, मतलब एक रियल Complex Number है, तो ये पॉजिटिव एक्स पे भी हो सकता है, नेगेटिव एक्स पे, तो आपको यही चेक करना है कि ये वैल्यू नेगेटिव होगी या पॉजिटिव। तो देखो इसमें बहुत अच्छी सी बात बोली गई है, real part of z less than imaginary part of z, मतलब एक्स लेस देन वाई है और रियल पार्ट ऑफ जेड और imaginary part of z positive, मतलब x and y both are positive. तो ये आपको पता होगा कि एक्स और वाई अगर दोनों पॉजिटिव हैं और ये एक्स लेस देन वाई है तो पॉजिटिव लेस देन पॉजिटिव, तो अपन सीरीज की स्क्वायरिंग भी कर सकते हैं। यस सर, तो x square minus y square always negative होगा, तो ये ऑलवेज नेगेटिव है, तो फाइनली ये जो रियल नंबर है नेगेटिव रियल नंबर है, तो वंस अगेन इसका आर्गुमेंट क्या होगा, पाई होगा ना। तो अगर इसका आर्गुमेंट पाई है तो अगेन इसकी वैल्यू हंड्रेड पाई होगी, तो इसका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। एक सिंपल सा क्वेश्चन था। उसके बाद देखो सेवेंथ क्वेश्चन, ये गुड क्वेश्चन है। Consider the equation this part, the value of alpha, आपको अल्फा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, for which the equation has roots independent of lambda, मतलब इसकी जो रूट्स हैं वो लैम्डा से क्या होंगे, इंडिपेंडेंट। चलो इसको रीराइट करते हैं एक बार। एक्स की power five plus five lambda x की पावर फोर माइनस के एक्स क्यूब, इसको भी मल्टीप्लाई कर दो, plus lambda alpha x square minus के एट लैम्डा एक्स माइनस के थ्री एक्स। देखने करेक्ट है एक बार, एक्स की power five, five lambda x की power four minus x cube plus lambda x square minus के, सॉरी माइनस के फोर एक्स स्क्वायर और आएगा, ठीक है ना, माइनस के फोर एक्स स्क्वायर दोबारा लिख देते, माइनस के फोर एक्स स्क्वायर माइनस के एट लैम्डा एक्स माइनस के थ्री एक्स। अभी कह रहा है कि इस इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो लैम्डा से इंडिपेंडेंट है, मतलब जो रूट्स है वो लैम्डा से इंडिपेंडेंट है, तो बताओ अल्फा की वैल्यू क्या होगी। तो देखो इसमें करना है क्या, बेसिकली थोड़ा समझो।
रूट्स अपन को लैम्डा से क्या बनाने हैं, इंडिपेंडेंट। तो एक काम करें, लैम्डा वाला पार्ट अपन कॉमन लेके देखते हैं इसमें। तो देखो रिमेनिंग पार्ट तो कौन सा होगा, एक्स की पावर फोर, लैम्डा वाले पार्ट को हटा दो, बाकी सारे पार्ट को सेपरेट कर दो। इसको तो कर देते सेपरेट, तो ये क्या आ गया, एक्स की पावर फाइव माइनस के एक्स क्यूब माइनस के फोर एक्स स्क्वायर माइनस के थ्री एक्स, ये तो मैंने सेपरेट कर दी एक्स वाला पार्ट, प्लस रिमेनिंग पार्ट में से सब में से लैम्डा कॉमन आ रहा है शायद। देखो इन सब में से जब लैम्डा कॉमन लोगे तो देन रिमेनिंग पार्ट इज, बोलो फाइव एक्स की power four minus three sorry plus lambda x square sorry alpha x square minus eight x. इतना आने के बाद ये कह रहा है कि इसके रूट्स लैम्डा से इंडिपेंडेंट हैं। इसके रूट्स अगर लैम्डा से इंडिपेंडेंट है तो इसका मीनिंग क्या होगा, ये ऐसे बोल सकते हो कि लैम्डा की ऑल वैल्यूज के लिए, मतलब लैम्डा से इंडिपेंडेंट, मतलब लैम्डा से कोई फर्क नहीं पड़ेगा रूट्स पे। तो उसको थोड़ा देखो इसमें क्या करना है बेसिकली, मतलब अल्फा की वैल्यू इस तरीके से लोगे, सुनो इसका मीनिंग क्या है इनडायरेक्टली, अल्फा की वैल्यू बतानी जिसके लिए इसके रूट क्या होंगे, लैम्डा से इंडिपेंडेंट। तो एक बात बताओ, इसमें x की वैल्यू पुट की आपने कुछ, उस x की वैल्यू को पुट करने से ये जीरो आ गया और इसमें पुट करने पे ये भी जीरो आ गया, तो बताओ लैम्डा से कोई फर्क पड़ेगा क्या? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हाँ है ना। तो इसी तरीके से सोचना है कि अल्फा की तो क्या वैल्यू ले, अल्फा की वैल्यू लेने के बाद इससे जो x की वैल्यूज हैं उनको पुट करोगे दोनों में, इस x की जो वैल्यूज होंगी उनको पुट करने से अगर ये जीरो और ये जीरो बन गया तो लैम्डा से क्या होंगे, इसके रूट इंडिपेंडेंट होंगे आपके। तो देखो इसमें बेसिकली होगा क्या, अगर आप इसको एफ एक्स लेट करते हो तो देखो इसका डिफरेंशिएशन लेट करो उसको आप, ये देखो इसका एफ डैश एक्स है एक तरीके से, क्योंकि इसको अगर एफ एक्स लेट करोगे आप तो इसका डिफरेंशिएशन क्या आएगा, फाइव एक्स की पावर फोर माइनस के थ्री एक्स स्क्वायर माइनस के एट एक्स माइनस के थ्री, यस सर। और एफ डैश एक्स, ये तो है एफ डैश एक्स, और अपने इसको अगर एफ डैश एक्स लेट किया है, इसमें दो केस हैं। फर्स्ट केस तो क्या है, ये मैंने बताया कि आपको इसका एफ डैश एक्स इसके सिमिलर आ रहा है। तो फर्स्ट केस क्या है, अगर इसको ऐसे लिखते हो कि f x plus lambda f dash x ये लेट करते हो आप, तो एक बात बताओ, एफ एक्स और एफ डैश एक्स के रूट्स अगर सेम हो कि f x equal to zero and f dash equal to zero has same root, तो उस केस में बताओ ये लैम्डा से इंडिपेंडेंट होगा ना, इसके रूट्स लैम्डा से ऑलवेज क्या होंगे, इंडिपेंडेंट, मतलब कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस लैम्डा को लिखने से। तो फर्स्ट पॉसिबिलिटी तो क्या होगी, F x equal to zero and f dash equal to zero have common root. Same root का मतलब कॉमन रूट होने चाहिए। तो सारे के सारे रूट सेम कब हो सकते हैं? जब इनके कॉरस्पॉन्डिंग कोफिशिएंट सेम होंगे। तो क्या किया, f x plus lambda f dash x zero आ गया, इसका meaning f x equal to zero और f dash equal to zero के रूट्स क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। तो इसमें तो क्या करना है, देखो ब्लैक बोर्ड पे, जब आप f x equal to zero equation को सोल्व करोगे, इधर सुनना, इस f x equal to zero को सोल्व करोगे तो इस f x equal to zero को सोल्व करने पे इसको केवल x की एक ही वैल्यू सेटिस्फाई करती है। इसमें x को टू पुट करके देखो आप, x इक्वल टू टू इसको सेटिस्फाई करने वाला है। अरे पावर फाइव की इक्वेशन है ना, तो इसको सोल्व करो हिट एंड ट्रायल से, तो x को टू पुट करो, टू की पावर फाइव थर्टी टू माइनस two की पावर थ्री एट, सोलह माइनस सिक्स और माइनस के टू, तो देखो आठ चौदह सोलह बत्तीस माइनस बत्तीस जीरो आ गई। यस सर, मतलब एफ एक्स को जीरो किया तो एक x इक्वल टू टू उसको क्या करता है, सेटिस्फाई, हाँ या ना। और अगर x इक्वल टू टू उसको सेटिस्फाई करता है तो क्या बोल सकते हो आप? हाँ, अब आप बोलोगे sir x equal to two तो कर गया, बाकी रूट के बारे में क्या विचार है? बाकी जब इससे रूट फाइंड आउट करोगे तो सारे के सारे रूट इमेजिनरी आते हैं। क्या आते हैं? सारे के सारे रूट इमेजिनरी आने वाले हैं। तो इसके सारे के सारे रूट आप करना x इक्वल टू टू इसको सेटिस्फाई करेगा, तो आप x माइनस टू से डिवाइड करोगे तो एक पावर फोर में इसका क्वोशेंट होगा। उसको जब सोल्व करते हैं ना, उसको सॉल्व करने की अलग ही टेक्निक है। उसमें फर्स्ट लास्ट टर्म को एक साथ करना, सेकंड सेकंड लास्ट को एक टर्म करना, तो फर्स्ट और लास्ट टर्म एक जैसी होगी, सेकंड सेकंड लास्ट एक जैसी है, तो उसको टी मान के करोगे तो उसके रूट आते हैं इमेजिनरी। तो इस पावर फाइव की इक्वेशन का एक ही Solution है x इक्वल टू टू। तो सिंपल सी बात यह है कि एफ एक्स और f dash x have the same root, have the same root, तो दोनों के रूट सेम है, तो इसका रूट टू है तो एफ डैश टू भी आपका क्या होगा, जीरो। तो क्या करना है, ये एफ डैश एक्स है, इसमें एक्स को टू पुट करके जीरो कर देना, तो एक अल्फा की वैल्यू तो आ जाएगी आपको इससे, कर लोगे गुणा भाग। उसके बाद सेकेंड पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, देखो सेकेंड पॉसिबिलिटी में क्या करना है, अगर f x equal to zero, इसमें दो चीजें बोली है आपने कि एक बार तो f x equal to zero और f dash equal to zero have the same root, root same हो तो इसके जो रूट है वो भी इसके रूट होने चाहिए। तो इसका एक ही रूट था x इक्वल टू टू, तो x इक्वल टू टू इसका भी रूट है, तो क्या करेगा, सेटिस्फाई। और सेकंड केस बोल सकते हो कि F x equal to zero और f dash equal to zero have the same root है, तो इसमें तो सेम रूट आपने रियल रूट लेट किया है। क्या लेट किया बोलो? Real root. अगली बार में क्या करो कि let all four roots are equal, इसके फोर रूट्स होंगे और इसके रूट होंगे फाइव। तो बेटा अगर आपने बोला कि एफ एक्स और f dash x equal to zero के हैव दी सेम रूट बोलो, सेम रूट बोलने के बाद अगर आपने इसका क्या किया डिफरेंशिएशन, तो एक बात बताओ, थोड़ा केयरफुली देखना कि एफ डैश एक्स अगर इसके इक्विवेलेंट बन जाए तो फिर भी तो इसको ऑलवेज क्या करेगा, सेटिस्फाई। बात को सुनो, इसके लेट फाइव रूट हैं, तो इसका जो डिफरेंशिएशन करोगे उसके चार रूट होंगे ना, और वो चारों के चार रूट इसके इक्वल बन जाए तो भी क्या करेगा, इसको ऑलवेज सेटिस्फाई करेगा आप। तो अगले स्टेप में क्या करना है कि इससे जो एफ डैश एक्स होगा, आप ऐसे समझ सकते हो कि let x equal to alpha इसको सेटिस्फाई करेगा, तो एक तो आपने लिखा f of alpha plus lambda, तो ये रूट अल्फा से इंडिपेंडेंट कब होंगे, जब एफ ऑफ अल्फा जीरो हो and f dash alpha zero. तो ये वाला पार्ट तो आपने कर दिया फर्स्ट केस में। अगले केस में क्या बोला जाए कि ये बहुत इसकी जो एफ डैश एक्स है और ये एफ डैश एक्स है, ये दोनों क्या बन जाए आइडेंटिकल। मतलब आप ये बोलो कि इसके रूट इसके रूट के इक्वल होने चाहिए। एक बार तो इसके रूट आपने इसके इक्वल बोले, एक बार उल्टा बोलो कि इसके रूट इसके इक्वल होने चाहिए। तो एक बात बताओ, ये इसका एफ डैश एक्स है और ये एफ डैश एक्स है, अगर ये दोनों एफ डैश एक्स अगर इक्वल बन जाए, मेरे दोनों क्या बन जाए इक्वल, तो क्या होगा, ये दोनों इक्वल कब हो सकते हैं, जब अल्फा की वैल्यू क्या लोगे माइनस थ्री। बोलो आया ना। तो एक बात खुद सोचो, अल्फा की वैल्यू माइनस थ्री लोगे तो अल्फा की वैल्यू माइनस थ्री लेने पे क्या होगा, इसका एफ डैश एक्स और ये एफ डैश एक्स दोनों इक्वल हैं, तो ये अगेन लैम्डा की ऑल वैल्यूज को क्या करेगा, मतलब इसके भी रूट भी क्या होंगे, लैम्डा से इंडिपेंडेंट होंगे। तो सेकेंड केस में क्या करना है कि आपको इसके एफ डैश एक्स को इसके एफ डैश एक्स के इक्विवेलेंट करना है। समझे मेरी बात को? दो चीजें सी के अंदर कि एफ एक्स और f dash x has identical equation. Identical का मतलब ये f dash x power four की है, तो इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो वो दोनों डिफरेंशिएशन अगर इक्वल करोगे आप तो दोनों इक्वेशन क्या होनी चाहिए आइडेंटिकल। तो उस केस में तो जब दोनों इक्वेशनों को आप कंपेयर करोगे तो आपको अल्फा की वैल्यू मिलेगी माइनस थ्री। और एक बार क्या करो कि f x equal to zero का जो रूट है वो इसको अगर सेटिस्फाई करता है तो हमेशा लैम्डा से क्या होंगे, इसके रूट इंडिपेंडेंट होंगे। तो इसमें अल्फा की टू वैल्यू जाने वाली है, एक तो करोगे आप इसको सॉल्व करने से और एक आंसर जाएगा, एक तो आ गया अल्फा माइनस थ्री, तो थर्ड ऑप्शन आ गया। और इससे जब एफ डैश टू को जीरो करोगे तो इससे वैल्यू आती है माइनस के सिक्सटी फोर अपॉन फाइव, किसकी, अल्फा की वैल्यू, ठीक है ना। तो इसका थर्ड और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। चलो नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर एट क्या है, ये भी गुड क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Foot of the perpendicular from origin to the normal to the curve this part where z equal to x plus iota y. मतलब ओरिजिन से आपने इस कर्व पे क्या ड्रॉ किया, फुट ऑफ परपेंडिकुलर, तो उसका लोकस बताना है आपको, ठीक है ना, कि कौन सा लोकस होगा उसका। तो देखो ब्लैक बोर्ड पे एक कर्व गिवन है आपको z plus two का मोड माइनस, देखो उसका बेसिकली मीनिंग क्या है, ये Complex Number में एक कर्व का लोकस है, इसको ऐसे लिख सकते हैं z माइनस जेड वन का मोड माइनस, तो इसको क्या बोलोगे, एक पॉइंट है आपका पी जेड, इसकी दो पॉइंट है जेड वन जेड टू, इनसे डिस्टेंस का डिफरेंस अगर कांस्टेंट है तो उसका लोकस क्या होगा, Hyperbola बोलते हैं। क्या बोलते हैं, Hyperbola. मतलब P की A से डिस्टेंस, ये लेट पॉइंट A आपका, ये लेट पॉइंट आपका B है, तो क्या लिखोगे, P की A से distance P A minus P की B से डिस्टेंस का डिफरेंस कांस्टेंट है, तो then locus of this part is hyperbola. But उसमें करते क्या है कि जो कांस्टेंट वैल्यू है वो क्या होगी, जेड वन जेड टू के डिफरेंस से ग्रेटर होनी चाहिए, लेस होनी चाहिए सॉरी। इसमें लिखते हैं, ये देखा होगा आपने, ये लिखते हैं ना जेड की जेड वन से डिस्टेंस माइनस जेड की जेड टू से डिस्टेंस अगर के है, और इसमें के क्या होगा, अपन उससे कंपेयर करो P A minus P B का difference equal to two A, और जेड वन जेड टू क्या है, उसके फोकाए हैं दोनों, तो दोनों फोकस के बीच की डिस्टेंस क्या होती है, टू ए। तो टू ए ही आपका होगा Z one minus Z two का डिफरेंस, बोलो आया ना। तो इसेंट्रिसिटी आपकी वन से ग्रेटर होगी ना Hyperbola में, तो क्या आ गया, Z one minus Z two का मोड अपन टू ए, और टू ए कितना है, के। तो एक कंडीशन भी चेक करें कि k less than Z one minus Z two का मोड, तो देखो के तो आपका टू है और जेड वन तो क्या है, point minus two comma zero, ये पॉइंट तो है माइनस के टू कॉमा जीरो और ये पॉइंट है आपका टू कॉमा जीरो, तो इनके बीच की डिस्टेंस चार है, तो इसको टू करेगा तो then क्या बोलोगे, इसका लोकस एक Hyperbola होगा। क्या होगा बोलो, इसका लोकस Hyperbola है। तो ये पता चल गया कि इसका लोकस अगर Hyperbola है तो ये जेड वन जेड टू इसकी फोकाएं हैं। तो इसको एक काम करो, ऐसे बना दो डायग्राम के लो, एक फोकाई तो है माइनस की टू कॉमा जीरो और एक फोकाई है टू कॉमा जीरो, मतलब फोकाई का मतलब ए ई आपका टू है और ये वैल्यू किसकी इक्वल होगी, टू ए के इक्वल, तो टू ए आपका वन है, सॉरी टू ए आपका टू है, तो ए तो वन आ गया और ई मेरे पास आ गया टू, ए आ गया ई आ गया, तो इसेंट्रिसिटी के फॉर्मूले से बी भी आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो क्या लिखोगे, E square equal to one plus B square upon A square, तो E square is four, one plus B square, तो बी स्क्वायर इक्वल टू क्या आ गया बोलो थ्री। यस सर, ए वन है, बी स्क्वायर थ्री आ गया, तो equation of hyperbola is X square upon one minus Y square upon three equal to one. ये आपकी Hyperbola की क्या होगी, इक्वेशन होगी, ठीक है। बट इसमें जो मुद्दे की बात है वो क्या है कि जो Hyperbola की इक्वेशन लिखते हो आप इस फॉर्मेट में, वो क्या होगी, जेड की जेड वन से डिस्टेंस माइनस जेड की जेड टू से डिस्टेंस का होल मोड किया आना चाहिए, उस केस में इसको मानोगे। अभी क्या होगा इस केस में, अगर आपने इस मोड को हटा दिया, अगर ये मोड लगा दिया, इसका मतलब तो क्या है, ये कंप्लीट Hyperbola है। कंप्लीट Hyperbola का मतलब इसमें बहुत ब्रांचेज को आपको इंक्लूड करना है। और अभी क्या होगा देखो, पी ए माइनस पी बी का डिफरेंस टू आ रहा है, पी का है point Z lies on the hyperbola, तो पॉइंट पी की ए से डिस्टेंस और बी से डिस्टेंस का डिफरेंस टू कब आ सकता है, जब ये पॉइंट आपका ए है, ये पॉइंट बी है, तो पी की ए से डिस्टेंस ग्रेटर कब आ सकती है, जब पॉइंट पी को आप इधर मानोगे, तो आप खुद सोचो ना, पी ए माइनस पी बी का डिफरेंस पॉजिटिव आ सकता है अगर point P rightward branch पे लाई करता है, सही है ना। तो ध्यान रखें कि पी ए माइनस पी बी का डिफरेंस पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब जो पॉइंट पी है आपका वो नियरेस्ट फोकस पे लाई करना चाहिए, नियरेस्ट फोकस वाली ब्रांच, नियरेस्ट फोकस की जो ब्रांच है उस पे लाई करना चाहिए। तो इससे इस क्वेश्चन में फाइनल बात तो ये हो चुकी है कि ये जो लोकस गिवन है ये ओनली Hyperbola की वन ब्रांच है। क्या बोलो, वन ब्रांच, और वो कौन सी ब्रांच है, फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट वाली। यस सर, मतलब आप जो कुछ करोगे वो उसी ब्रांच पे करना है, इस ब्रांच पे ध्यान ही मत दो। तो अब क्या बोला गया है कि उस ब्रांच पे कोई भी पॉइंट है उस पे आपने ड्रॉ किया नॉर्मल, तो उस नॉर्मल पे जब आप क्या करोगे ओरिजिन से फोटो परपेंडिकुलर, तो उसका लोकस बताना है, क्योंकि सीधी सीधी बात है इसके पे तो काफी सारे पॉइंट पे अपन नॉर्मल ड्रॉ करेंगे तो उसका लोकस चेंज होगा हंड्रेड परसेंट। तो क्या करना है देखो, अपन इसी पॉइंट पे लोकस की बात करते हैं, तो एक काम करो उसको हटा देते हैं अब, ठीक है। तो इसमें ये बात पता चल चुकी कि Hyperbola की उधर वाली ब्रांच काम आने वाली है केवल, तो उसको हटा देते हैं। Hyperbola की क्वेश्चन अपन ऑलरेडी लिख चुके हैं।
तो इक्वेशन क्या है Hyperbola की, देखो x square upon one minus y square upon three equal to one, ठीक है। सॉरी ये तो लेना नहीं, हटा दो, उसकी जरूरत ही क्या है, ओनली ये वाली ब्रांच लोगे आप, ठीक है। तो इस पे क्या करना है, इस पॉइंट पी पे लेट, ये तो इसकी टेंजेंट है जिससे मतलब नहीं मेरे को, अपन तो इस पॉइंट पे क्या करते हैं, नॉर्मल ड्रॉ करते हैं, और इस नॉर्मल पे आपने क्या किया, ओरिजिन से ड्रॉ किया फोटो परपेंडिकुलर। तो इस point M H comma K का बताना लोकस, इस पॉइंट एम का क्या चाहिए, लोकस। तो क्या करें, सिंपल हो जाएगा, ये लेट ओ है, तो आप पहले पॉइंट पी लेट करो पैरामेट्रिक फॉर्म में, A sec theta comma B tan theta, तो कितना जाएगा, sec theta comma root three tan theta, B इसका। तो पॉइंट पी पे इक्वेशन ऑफ नॉर्मल, तो अगर पॉइंट आपका x one comma y one, इधर सुनो एक बार, लेट पॉइंट मैंने लेट किया x one comma y one, तो then equation normal क्या होगी Hyperbola में, equation of normal at point P is A square x upon x one, याद रखें A square x upon x one minus B square y upon y one equal to, sorry plus आता है, Ellipse के केस में दोनों तरफ माइनस आएगा, ठीक है ना। ए स्क्वायर वन है, बी स्क्वायर आपका थ्री, ये पुट कर देते हैं, और एक्स वन वाई वन की वैल्यू भी ये पुट कर देते हैं, क्योंकि मेरे को पैरामीट्रिक फॉर्म में चाहिए। तो ए स्क्वायर तो मैंने हटाओ, अपॉन सेक थीटा आ गया, plus B square three, y upon y one is root three tan theta, yes sir, equal to three square three plus one four. तो ये आ गया cos theta x plus root three cot theta y equal to four. ये आपकी नॉर्मल की इक्वेशन है। तो आपको एच के का लोकस चाहिए, मतलब आपको एच के और कांस्टेंट में लाना रिलेशन। तो देखो उसके लिए क्या करें अपन, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कर सकते हैं कि इस ओ एम जो लाइन है ये आपकी इस टेंजेंट के पैरेलल है, इस टेंजेंट की क्या है, पैरेलल है ना। तो सिंपल सी बात ये कि टेंजेंट का स्लोप क्या होगा, इस स्लोप के इक्वल। तो नॉर्मल का स्लोप पता है मेरे को, तो टेंजेंट का स्लोप उसका उल्टा नेगेटिव, तो टेंजेंट का स्लोप आप इसके स्लोप के इक्वल करोगे तो आपको एच और के में एक रिलेशन मिल जाएगा। यस सर। तो देखो एक काम करते हैं, इससे इसका स्लोप क्या होगा नॉर्मल का, minus coefficient of x upon coefficient of y. तो इसको फाइनल सोल्व करने पे क्या जाएगा, ये cos अपॉन साइन आ गया ना, cos अपॉन साइन, तो साइन तो चला गया ऊपर, cos हट जाएगा, हटाओ। तो ये है आपके नॉर्मल का स्लोप। तो टेंजेंट का स्लोप क्या हुआ, उल्टा और नेगेटिव, तो लिख सकते हैं then slope of tangent is root three sine theta, reverse और नेगेटिव। तो ये जो टेंजेंट का स्लोप है और इसमें इस लाइन का स्लोप क्या होगा, k upon h, k minus zero upon h minus zero, तो ये k अपॉन एच की इक्विवेलेंट होगा आपका। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो then sine theta की वैल्यू होगी root three h upon k, हाँ है ना, sine theta root three h upon k आ गया। और एक सिंपल सी बात है, ये जो नॉर्मल है is passing through the point h comma k, ये एम एच कॉमा के से पास करा सकते हो, क्योंकि मेरे को एच के और कांस्टेंट में लाना रिलेशन। तो चलो पुट करो तो क्या आ गया, cos theta h plus root three k cot theta equal to four. अब इसमें कॉट और कॉस को तो एलिमिनेट करना है ना, तो एक काम करो ना, साइन थीटा है तो कॉस और कॉट की वैल्यू निकाल दो, दिक्कत क्या है, तो निकाल देते हैं। ये लो, ये ले थीटा है, ये रूट थ्री एच होगा, ये के है तो क्या आ गया, root of a square minus, sorry this square minus this square, तो k square minus k three h square. Yes sir, चलो वैल्यूज पुट कर देते हैं, ठीक है ना, सबको सिंपल है। तो इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं, इसको हटा देते हैं इधर से, कोई जरूरत नहीं है इसकी। तो क्या लिखोगे देखो बेटा, कॉस थीटा क्या होगा, under root k square minus three h square upon k into में आ रहा है एच, इस एच को लगा दो आगे, plus root three cot theta की वैल्यू this upon this, तो अभी भी रूट आ गया इधर, तो k square minus three h square upon root three h equal to four. कोई गड़बड़ी तो नहीं है इसमें, सब कुछ सही होगा और क्या है, देख लो एक बार दोबारा। एच कॉस थीटा की value this upon k, yes sir, plus root three k cot theta की value this upon root three h, ये से कैंसिल आउट। देखो ये ब्रैकेट वाला पार्ट कॉमन आ गया, रूट वाला, तो रूट वाले पार्ट को कॉमन लोगे तो क्या आ गया, k square minus three h square, और ब्रैकेट में आ गया h upon k plus k upon h equal to four. Yes sir, इसकी कर दो स्क्वायरिंग, तो क्या आ गया, और एच को एक्स और के को क्या लेना वाई, तो y square minus three x square और ये आ गया x square plus y square upon x y का whole square equal to sixteen. Yes sir, x square upon y square को दोनों पे पावर लगा दो, सेपरेट स्क्वायर सेपरेट करने पे क्या आ गया, y square minus three x square upon x square y square equal to, इस स्क्वायर वाले पार्ट को डिवाइड में ले आए और एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर से जब आप इसको सेपरेट डिवाइड करोगे तो क्या आ गया, one upon x square minus three upon y square equal to sixteen upon x square y square का, ये इस फुट ऑफ परपेंडिकुलर का क्या होगा, लोकस होगा, ठीक है ना। तो एक लेंथी है, लेंथी का ठीक है, बस लिखने में थोड़ा लेंथी है, ये लिखें फटाफट, एच के में रिलेशन लाना तो साइन थीटा का, थीटा का एलिमिनेशन करना आपको। तो देखो इसके अकॉर्डिंग अगर आप बात करोगे तो इसमें इसका फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन मैच कर रहा है। क्या कर रहा है बोलो, फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन मैच करता है। अब बताओ इसका आंसर कौन सा फिल करना है, दोनों करने की ओनली फर्स्ट एंड थर्ड करना है। तो देखो इसमें गड़बड़ी क्या है, क्योंकि जो अपना लोकस था वो क्या था, ओनली राइट हैंड ब्रांच थी इसकी। तो अगर ये राइट हैंड ब्रांच है तो पॉइंट पी कहीं भी लो ना, इस पॉइंट पी का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो हमेशा पॉजिटिव होगा, वाई कोऑर्डिनेट नेगेटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है। तो थर्ड ऑप्शन रॉन्ग करना है क्योंकि थर्ड ऑप्शन में वाई पॉजिटिव बोला गया है। देखो फर्स्ट में तो एक्स पॉजिटिव है, तो एक्स पॉजिटिव वाई चाहे कुछ भी होना, पॉइंट ऑलवेज आपका फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा, तो ये ऑप्शन तो इसलिए करेक्ट है। थर्ड ऑप्शन में वाई पॉजिटिव बोला गया है, एक्स के लिए कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, तो बेटा अगर एक्स नेगेटिव आ गया तो बताइए पॉसिबल होगा क्या, नो, तो ओनली इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, बस ध्यान रखना इस बात को। चलो उसके बाद देखो क्वेश्चन नाइन क्या बोला गया, एक्स आर गिवन है आपको, मतलब एक Complex Number है, x are equal to six का मतलब cos theta plus iota sine theta होता है, मतलब कॉस पाई अपॉन टू की पावर है plus iota sine pi upon two की पावर are, ठीक है। आर आपका वन से एन है और r n both are natural number है, ठीक है। चलो तो ऑप्शंस जो गिवन है उसमें क्या गिवन है, Pi r equal to one से एन एक्स आर के रियल पार्ट की वैल्यू बताओ और आर इक्वल टू वन से एन एक्स आर के इमेजिनरी पार्ट की limit n tends to infinity पे वैल्यू बताओ, एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी पे। मतलब मैं लिख देता हूं आपको, एक तो ऑप्शन है limit x tends to infinity real part of pi r equal to one से एन एक्स आर, और एक ऑप्शन है limit x tends to infinity imaginary part of once again pi r equal to one से एन एक्स आर। तो देखो क्या करना है इस क्वेश्चन में, बेसिकली ये बात की बात है। सबसे पहले आप इस वैल्यू को करो कैलकुलेट, पाई का मतलब प्रोडक्ट करना है एक्स आर का। तो देखो इसको ऐसे लिखो ना, इसको लिखते अपन I L R फॉर्मूले से, ये पढ़ा होगा आपने, cos theta plus iota sine theta को क्या लिखते हैं, ई की पावर आयोटा थीटा। तो आ गया ई की power iota theta is pi upon two r. तो इसमें करना है क्या अपन को, पाई आर इक्वल टू वन से एन एक्स आर का multiply, this is x one x two x three x n. तो एक बार तो आर को वन लोगे तो टू की पावर are को वन लेने पे पाई बाई टू आ गया, तो क्या जाएगा देखो ई की पावर आयोटा, और ये आप सबने पढ़ा है कि बेस इक्वल हो तो पावर को ऐड कर सकते, तो कर दे सीधा कार्यक्रम। तो आयोटा पाई तो कॉमन आ गया ना, तो क्या आ गया one by two plus one by two square. अरे यार एक्स वन की वैल्यू क्या होगी, ई की power iota pi by two, अगले में ई की power iota pi upon two square up to so on. तो बेस इक्वल हो तो पावर को ऐड कर सकते हैं। तो ये प्रोग्रामिंग आपकी चलती रहेगी। और बाद में देखो चाहो तो पहले एन टर्म का समेशन यूज कर लो, और सीधी सीधी बात है, लिमिट अगर x की है, लिमिट x infinity की तरफ टेंड कर रहा है आपका, तो x अगर इंफिनिटी की तरफ टेंड कराओगे आप तो देखो इस केस में क्या होगा, x नहीं sorry n tends to infinity, इसमें क्या बोलो n tends to infinity. तो n अगर आपका इंफिनिटी की तरफ टेंड करोगे आप तो सीधी सीधी बात है ये इंफिनिटी जीपी बन जाएगी आपकी। तो क्या जाएगा e की power iota pi a upon one minus r, तो ये वन बाई टू आ गया ना, मतलब वन बाई टू से वन बाई टू चला गया, तो ये सीधी सीधी ई की पावर आयोटा पाई है, ये आ गया cos pi plus iota sine pi, तो ये आ गया माइनस के वन, मतलब इसके रियल पार्ट माइनस वन, तो इसकी वैल्यू तो जाएगी माइनस वन, और इमेजनरी पार्ट क्या जाएगा इसका जीरो। तो ये एन की लिमिट है बेटा, सॉरी तो इसका फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। चलें उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, लास्ट क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस का। Z be a non real complex number, मतलब जेड एक Complex Number है non real, satisfying mod z equal to two. तो बेटा mod z equal to two का मीनिंग क्या है, एक सर्कल है जिसका सेंटर जीरो जीरो है और रेडियस आपकी टू, इतना ही रामायण भूली गई है। Then which of the following option is true, argument of z minus two upon z plus two equal to plus minus five by two up to so on up to so on. देखो क्या करना है, इधर आओ, एक सबने एक लोकस पढ़ा होगा, इधर देखिए ब्लैक बोर्ड पे, argument of z minus z one upon, क्या इसका मीनिंग क्या है, देखो रोटे, इसको रोटेशनल थ्योरम से फाइंड आउट किया गया है। ये लेट जेड है, ये जेड टू है, ये लेट आपका जेड वन है। आपने एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या अप्लाई की, रोटेशनल थ्योरम। तो ये थीटा क्या है, this upon this का आर्गुमेंट है, मतलब ये क्या है, argument of final complex number upon, ये मीनिंग है इसका। बोलो आया ना, इसका मीनिंग क्या है कि final complex number upon initial complex number के बिटवीन एंगल है, इसको डिनोट करते हैं ऐसे अपन। तो एक बात खुद सोचो ना, अगर ये थीटा मैंने 90 बना दिया, 90 की सॉरी क्या पाई बना दिया, इसका मतलब ये पाई कब आ सकता है, जेड वन इधर आ जाएगा आपका, और अगर जेड वन इधर आ गया तो सीधी बात है जेड इसके बिटवीन कहीं भी घूम सकता है ना। तो इस केस में जेड का लोकस क्या होगा, एक लाइन सेगमेंट है जो जेड वन जेड टू के बिटवीन लाई करेगा, मतलब locus of Z is the line segment Z one and Z two. अगर थीटा जीरो मान लिया मैंने, थीटा जीरो आने का मतलब इस जेड वन को इस दोबारा ऊपर ले आओ नीचे, तो क्या होगा कि ये जेड पॉइंट आपका, अगर जेड वन इधर आ गया तो जेड इधर कहीं भी ले लो ना आप, तो ये आपकी एक रे आएगी, क्या आएगी बोलो, एक रे होगी, बोलो आया ना। अरे जेड वन जेड टू को फिक्स कर दिया, सीधी सीधी बात है जेड को घुमाना है, जेड वन जेड टू आपके फिक्स हैं, तो ये एंगल मेरे को लाना है कितना, जीरो डिग्री। तो जीरो डिग्री आने के लिए क्या होगा, ये आपकी रे बन जाएगी, या फिर ऐसे समझ सकते हो जीरो डिग्री लाने के लिए इसको आगे कर दो तो एक लाइन बन जाएगी आपकी ऐसे, ठीक है। तो ऐसे चलेगी प्रोग्राम में। उसके बाद अगर थीटा जीरो और पाई के बिटवीन हो तो इसको मैथमेटिकली सोल्व करना है। इस केस में जो इसका आर्गुमेंट है वो क्या होगा, एक सर्किल होगा। इस केस में इसका लोकस क्या होगा, एक सर्किल होता है, ठीक है। तो ये मैथमेटिकली ड्राइव कर सकते हैं अपन। तो देखो इधर ब्लैक बोर्ड पे, ये लेट एक सर्किल है, ये इस पे पॉइंट जेड वन है ए, और ये लेट पॉइंट है बी आपका जेड टू, और इस पे मूविंग पॉइंट है पी जेड। तो आप देखो ढंग से, अगर मैं इसको ऐसे ज्वाइन करता हूं तो बन गया ना argument of this minus this upon this minus this theta. तो जेड वन जेड टू इसके कॉर्ड के एंड पॉइंट्स है, ठीक है। तो argument of z minus z one upon z minus z two equal to theta, और थीटा मेरा जीरो से pi by two union pi by two से पाई हो सकता है, और यूनियन ओनली पाई हो सकता है पाई बाई टू। तो सीधी सीधी बात है, अगर ये कॉर्ड के एंड पॉइंट है और अगर सेंटर इसके बीच में है, फिर तो क्या बोलोगे, ये एंगल 90 से लेस होगा ना। और अगर ये पॉइंट इधर मान लिया जाए तो सेंटर ऊपर की तरफ है, तो ये एंगल पाई बाई टू से बड़ा होगा। तो देखो अगर इस केस की बात करोगे आप तो जेड आपका इस पोर्शन में कहीं भी हो सकता है, तो क्या बोलोगे कि then locus of Z is minor arc, और थीटा 90 से ग्रेटर है तो जेड इस वाले पोर्शन में होगा, तो ये क्या होगा, इसका मेजर आर्क होगा। बोलो क्या होगा, सॉरी सॉरी ये तो क्या होगा माइनर मेजर आर्क, क्योंकि अगर ये सेंटर है तो ये तो मेजर आर्क होगा और ये क्या होगा माइनर आर्क। थीटा 90 से लेस है तो सर्किल का मेजर आर्क होगा और थीटा 90 से ग्रेटर है तो माइनर आर्क होगा। और बेटा ये theta plus minus pi by two कब आ सकता है, जब Z one Z two is become the end points of diameter. Yes sir. तो देखो सीधी सीधी बात है, सर्किल का सेंटर जीरो जीरो है, रेडियस आपकी टू है, तो इसको जब आप प्रॉपर एक्स वाई प्लेन पे फ्लोट करोगे तो क्या होगा, ऐसे होगा डायग्राम। ये point minus two comma zero है, ये आपका टू कॉमा जीरो है, तो देखो पॉइंट आप कहीं भी मान लो इधर, तो z minus two upon z plus two का जो आर्गुमेंट है वो क्या होगा, नाइनटी डिग्री आएगा प्लस माइनस के। यस सर। तो then इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। सेकंड ऑप्शन में क्या करना है ये अपन को वेरीफाई करना पड़ेगा। फर्स्ट पॉइंट तो कितना है, minus one comma root three. देखो ये दोनों पॉइंट इस सर्किल पे लाई करते हैं, ये सर्किल यही है ना, minus one comma root three ले लो या फिर one comma minus root three, ये बहुत points are lies on the circle. तो ये कह रहा है कि अगर ये दोनों पॉइंट डायमीटर के, सॉरी एक कॉर्ड के एंड पॉइंट है, तो बताओ सर्किल पे जो एंगल बनेगा सरकमफ्रेंस पे वो पाई बाई सिक्स होगा क्या। तो इसको तो एक काम करो ऐसे देख लो फटाफट से, इसका सेंटर जीरो जीरो है, एक पॉइंट इधर रहा एक इधर रहा, कहीं भी मान लो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो आपको ये एंगल बताना है कि ये एंगल क्या होगा। तो क्या करो, सेंटर से जोन करके आप पहले ये एंगल देख लो, ये थीटा है तो ये कितना होगा थीटा बाई टू, या फिर इसको टू थीटा मान लो, तो ये थीटा तो ये भी थीटा, तो थीटा आ गया ना। तो देखो ब्लैक बोर्ड पे ये जीरो जीरो है तो ये तो रेडियस टू होगी आपकी, हाँ है ना, और इन दोनों का वाई कोऑर्डिनेट सेम है तो ये डिस्टेंस आपकी टू है। नहीं है बात समझ में, ये डिस्टेंस क्या बोलो, कुछ गड़बड़ी तो नहीं है इसमें, तो ये डिस्टेंस अगर टू है तो ये वन है, ये भी वन होगा। तो then आप इससे फॉर्मूला लगा दो sine theta equal to one by two, तो थीटा मेरा आ गया पाई बाई फोर। तो ये एंगल कितना आना चाहिए बोलो, पाई बाई फोर आना चाहिए। क्या आना चाहिए बोलो, पाई बाई फोर। अरे सही है ना, तो ये एंगल पाई बाई फोर है, तो इसने तो क्या बोला पाई बाई सिक्स, तो ये तो गलत आंसर होगा इसका। उसके बाद देखो थर्ड और फोर्थ ऑप्शन में क्या करना है। थर्ड और फोर्थ में पूछा गया है कि जेड स्क्वायर माइनस वन की जो मोड है इसकी मैक्सिमम और मिनी वैल्यू क्या होगी। तो इसमें तो वो यूज करो ना ट्राइंगल इनइक्वलिटी। क्या होती है triangle inequality, Z one minus Z two का मोड, या प्लस लगा दो कोई दिक्कत नहीं है, और इधर Z one minus Z two के मोड का whole mod. Yes sir, Z one को जेड स्क्वायर पुट कर दो, जेड टू को माइनस वन ले लो, तो ये क्या आ गया जेड स्क्वायर का mod minus one, Z square minus one, और ये आ गया mod Z square plus one. Z की मैक्सिमम, मोड जेड की वैल्यू टू है, तो मोड जेड स्क्वायर को फोर लोगे तो क्या आ गया फोर माइनस वन थ्री, ये तो सिंपल पार्ट है इसका। तो जेड स्क्वायर माइनस वन का जो मोड है वो क्या होगा थ्री और फाइव के बिटवीन, तो इसका थर्ड और फोर्थ ऑप्शन भी करेक्ट होगा। तो इसके फाइनल आंसर होंगे first, third and fourth option. ठीक है, चले उसके बाद बात करते हैं सेक्शन डी की। तो देखो सेक्शन डी का question number first is, question number first में बोला गया है for all real values of P the line this part touch a fixed ellipse this part, if the eccentricity of the ellipse is root three upon k then find k। मतलब ये जो लाइन है वो इस फिक्स्ड Ellipse की क्या है, इस फिक्स्ड Ellipse को टच करती है, मतलब एज ए टेंजेंट की तरह काम करेगी। ये Ellipse के बिना आपको x square upon a square plus, और ये लाइन इसको टच करती है, मतलब it is a tangent for all values of P. तो बताओ इसकी इसेंट्रिसिटी ये तो के की वैल्यू क्या होगी। तो एक काम करो, आप ये टेंजेंट लेट करो y equal to m x plus c, कि लेट टेंजेंट आपकी y equal to m x plus c है, और Ellipse के लिए कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या होगी, root of a square m square minus k, याद है ना, c equal to plus minus root of a square m square minus k b square. Yes sir, ये करने के बाद अपन क्या करें, ये जो टेंजेंट है क्वेश्चन की जो लाइन है इसकी इक्विवेलेंट है ना, तो जो लाइन है वो क्या गिवन है उसको लिखते हैं अपन two p x plus y root, तो अपन इसको इसी फॉर्मेट में रिप्रेजेंट कर देते हैं y equal to m x plus c में, क्योंकि इसको अगर y equal to m x plus c में कन्वर्ट करोगे तो उससे कंपेयर करने से अपन m और c की वैल्यू को यूज कर सकते हैं। तो देखो इस टू एक्स को उधर भेज दो तो क्या आ गया y root, अरे एक सिंपल सी बात आप सबको पता होगा शायद कि जो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी अप्लाई करते हैं वो इस इक्वेशन के लिए रिलेट करते हैं y equal to m x plus c, तो इसको भी मैं इसी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देता हूं। तो क्या जाएगा, इससे डिवाइड कर दो ना, तो y इक्वल टू आ गया माइनस के two p upon root one minus p square plus one upon root one minus के पी स्क्वायर। मतलब आपने क्या किया, इस लाइन को किस फॉर्मेट में रिप्रेजेंट किया, y equal to m x plus c, ये x और है, तो ये इसका m होगा और ये इसका कौन होगा, c। तो ये लाइन अगर इस Ellipse को टच करती है तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या लिख सकते हैं, c square equal to a square m square minus के बी स्क्वायर। Yes sir. और क्या करना है, c की वैल्यू तो क्या है दिस पार्ट, m की वैल्यू दिस पार्ट है, पुट कर दो और क्या है, तो c स्क्वायर तो आ गया one upon one minus p square, a square as it is, m square करने पे क्या जाएगा four p square upon one minus p square plus के बी स्क्वायर। अब ये p की ऑल वैल्यूज को सेटिस्फाई करती है, p की ऑल वैल्यूज के लिए ये इसकी टेंजेंट है, इस लाइन को टच करती है, ये लाइन इस Ellipse को टच करती है। तो एक काम करो, इसको मल्टीप्लाई कर दो पहले, तो क्या आ गया one equal to four a p square plus b square minus b square. ये p की ऑल वैल्यूज को सेटिस्फाई करती है। तो देखो अगर ये p की ऑल वैल्यूज को सेटिस्फाई करती है तो देखो क्या कर सकते हैं, एक काम करो इस p square वाली टर्म को एक साथ कर देते तो क्या जाएगा four a minus b square into p square plus, अभी सबको समझ में आएगा, टेंशन मत देना। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपन ने क्या किया, जो लाइन गिवन है इसको y equal to m x plus c की फॉर्मेट में रिप्रेजेंट किया, और ये लाइन अगर इस सर्कल को टच करती है, y equal to m x plus c line अगर इस सर्कल को, सॉरी इस Ellipse को क्या करती है, टच करती है, तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या होगी, c square equal to a square m square minus b square. तो आपने इसमें c और m की वैल्यू पुट की, तो इससे a b और p में आ गया रिलेशन। अब देखो ढंग से समझ जाओगे इसके बाद क्या है, ये आ गया ना। अब क्वेश्चन कह रहा है p की ऑल वैल्यूज के लिए ये लाइन इस Ellipse को टच करती है। तो P की ऑल वैल्यूज के लिए अगर ये लाइन इस Ellipse को टच करती है तो देखो ये P में क्वाड्रेटिक है, P में क्वाड्रेटिक है तो ये आप सबने पढ़ा है कि कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन x की ऑल वैल्यूज को कब सेटिस्फाई कर सकती है, x की ऑल वैल्यूज को कब सेटिस्फाई कर सकती है, जब it is become an identity. और वो आइडेंटिटी कब हो सकती है, जिसमें ए बी सी के कोएफिशिएंट जीरो होंगे। तो बेटा ये P की ऑल वैल्यूज को कब सेटिस्फाई करेगी, जब this part and this part is become zero. तो then four A equal to आ गया बी स्क्वायर और B square one, B square को वन लोगे तो ए आ गया वन बाई के फोर। यस सर, तो इसेंट्रिसिटी क्या होगी, अंडर रूट वन माइनस, देखो ए तो वन बाई फोर है, बी इसका वन है, तो बड़ा कौन है, बी है ना, तो इसकी मेजर एक्सिस आपकी बी वाला पार्ट है, तो उसकी इसेंट्रिसिटी उल्टी हो जाएगी, A square upon B square. Yes sir, तो यह जाएगा E equal to under root one minus one by sixteen. सही जा रहा हूं क्या मैं, देखना कोई गड़बड़ी तो नहीं कर दी। देखो इसमें ये गड़बड़ी कर दी अपन ने, ये ए स्क्वायर था, सॉरी क्या था बोलो, ए स्क्वायर था, ठीक है, ध्यान रखना। तो यदि ये ए स्क्वायर है तो सीधा A square one by four आ गया, तो then ये वैल्यू वन बाई फोर होगी, तो ये जाएगा रूट थ्री बाई टू। तो ये इसेंट्रिसिटी बोली गई, तो के कितना आ गया इसके अकॉर्डिंग टू आंसर फिल करना है। चलो उसके बाद देखो क्वेश्चन सेकंड क्या बोला गया, an endless string of length 12 is passed around the two nails at distance 4 unit and kept stretch by a pencil. Pencil can move such that it is always in the contact of string and string has tension in it. अभी देखना इसका मीनिंग है। Then the eccentricity of conic drawn by pencil is E, find 100 E square. देखो इसको क्या मीनिंग क्या है, ये टू नेल्स का मतलब दो कील बोली गई है जिनके बीच की डिस्टेंस है 4। पहली बात तो सुन लो। उसके बाद क्या बोला गया कि एक एंडलेस स्ट्रिंग ऑफ लेंथ 12, मतलब एक 12 लेंथ की एक रस्सी है जो क्या है इन दोनों नेल से पास होके जाती है। मतलब मैं अगर उसको रफली समझाऊंगा आपको तो ऐसे है वो, ये लेट एक वो है रस्सी, मान लो ये रस्सी आपकी ऐसे जाती है वो, ये जो रेड पॉइंट वाला पार्ट एक रस्सी है इसकी। अब क्या बोला गया, इस रस्सी को इन दोनों नेल से पास कराना है, मतलब ऐसे इनके बीच में से निकाल के पकड़ लो आप। अब इसको आप स्ट्रेच कर रहे हो, मतलब खींचते हो, इतना खींचना है कि ये एकदम स्ट्रेट हो जानी चाहिए। तो जब आप इसको स्ट्रेच करोगे तो क्या होगा, ये डायग्राम थोड़ा ऐसे बनेगा, इधर सुनना केयरफुली, ये दो नेल्स तो फिक्स हैं, तो जब इसको एकदम स्ट्रेच करोगे आप, खींचोगे ऊपर की तरफ, तो ये जो रेड पार्ट है ये ब्लैक पार्ट के साथ मैच कर जाएगा यूँ, और बाकी का पार्ट ऐसे टेंशन थ्रू ऐसे हो जाएगा। और फिर बाद में क्या करना है, इसको एकदम खींच के इसको कहीं भी घुमा सकते हैं। देखो एक बार आपने इसको स्ट्रेच करके इस जगह लिया, स्ट्रेच करके फिर इधर लोगे, स्ट्रेच करके फिर आप इधर लोगे, ये प्रोग्रामिंग ऐसी चलती रहेगी। तो then इससे जो पॉइंट पी का लोकस बनेगा वो लोकस क्या होगा, तो ये आपको पता होगा इसका मीनिंग क्या है कि ये दो नेल्स फिक्स्ड हैं एस एंड एस डैश या एस वन एस टू, ये पॉइंट पी आपका मूविंग है, तो इसको स्ट्रेच करके जब दोनों साइड में मूव करोगे तो क्या बोलोगे, ये जो P S plus P S dash है उसकी लेंथ हमेशा फिक्स रहेगी ना। अरे हाँ है ना, आपने इसको ऐसे फिक्स कर दिया तो क्या बोलोगे, P S one plus P S two की जो लेंथ है वो हमेशा क्या होगी, फिक्स्ड होगी, कांस्टेंट होगी। क्या होगी बोलो? और ये आप सबने पढ़ा है कि एक पॉइंट की दो पॉइंट से डिस्टेंस का समेशन अगर कांस्टेंट है तो उसका लोकस क्या होगा, Ellipse होता है। क्या होता है उसका लोकस? और इस थ्योरी को यूज करना है तो क्या आ गया, P S plus P S two equal to two A. तो टू ए का मीनिंग क्या है देखो उसमें, ये दोनों P S one plus P S two की लेंथ का समेशन टू ए। तो इसमें लड़ाई ये होती है कि जो टोटल लेंथ है इसकी ट्वेल्व बोली गई है, उस टोटल लेंथ ट्वेल्व में ये लेंथ हटानी है मेरे को, क्योंकि जब इसको स्ट्रेच करोगे ना तो ये, अरे यार ये टोटल, ये जो आपका ट्रायंगल बनाना, ये टोटल लेंथ ट्वेल्व है, ये चार बोली गई है, तो रिमेनिंग दोनों का समेशन एट होगा। तो P S one plus P S two की वैल्यू एट माननी है, जल्दी से ट्वेल्व मत मान लेना गलती से। तो टू ए आपको एट गिवन है, तो ए आ गया आपका फोर, ए फोर आ गया, और दोनों फिक्स्ड पॉइंट के बिटवीन जो डिस्टेंस है वो क्या होगी, ये दोनों की फुकाय है, तो ये आ गया two A E equal to four, A आपका फोर है तो इसेंट्रिसिटी क्या होगी वन बाई, और इसेंट्रिसिटी यदि वन बाई टू है तो इसने पूछा हंड्रेड ई स्क्वायर की वैल्यू, तो हंड्रेड इंटू वन बाई फोर, तो then इसका आंसर फिल करना ट्वेंटी फाइव। ठीक है, बाकी तो सिंपल था, बस मेन कॉन्सेप्ट यही था कि ये Ellipse देखने के बाद ये फोर्थ को हटाना है, क्योंकि ये जो कांस्टेंट टू ए क्या होगा, पी की एस वन से डिस्टेंस और पी की एस टू से डिस्टेंस का समेशन, तो ये समेशन ट्वेल्व नहीं है, ये समेशन आपका एट होगा, फोर को माइनस कर दो इसमें। ठीक है, चलें उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या बोला गया, इसको इधर ही देख लेते हैं।
A and B are two matrices of the same order such that A into B minus I zero है and B into A minus I once again आपका जीरो है। I is the identity matrix of the same order as of A, मतलब A का जो ऑर्डर है वही आइडेंटिटी मैट्रिक्स का ऑर्डर है। और A प्लस बी का क्यूब आपको बोला गया k times of A plus B, मतलब A प्लस बी के क्यूब की जो वैल्यू है वो k times of A plus B है। तो बताओ k की वैल्यू क्या होगी, चलो देखते हैं। मतलब आपको कुछ नहीं करना, a प्लस बी के क्यूब की वैल्यू को a प्लस बी की टर्म्स में कैलकुलेट करना है। तो देखो इसमें क्या करना चाहिए, करते हैं गुणा भाग। सबसे पहले काम करो ना, इसको थोड़ा स्मॉल करते हैं, ऐसे लिख देते हैं, सही है ना। और आप इसकी स्क्वायरिंग ओपन करो, मेरे को इसको a प्लस बी में लाना है, तो क्या आएगा ए स्क्वायर प्लस मैट्रिक्स का स्क्वायर करने पे ए बी और बी को अलग अलग मानना है, क्योंकि अगर ये मैट्रिक्स कम्यूटेटिव है तो मैं टू ए बी लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ए बी या बी ए दोनों सेम है। अब इसको थोड़ा छोटा करके इस ब्रैकेट को भी ए प्लस बी की फॉर्मेट में लाना, सीधी सीधी बात है। तो देखो एक काम करो, इसको ए से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आ गया ए बी माइनस ए, तो A B equal to A, और इससे आ गया B A equal to B. अब चलो मैं सिंपल इसको ए प्लस बी में लाना है, तो बेटा ए बी की वैल्यू तो क्या पुट करोगे ए, और बी ए को पुट करोगे बी, कोई बात नहीं। इसको भी ए और बी में लाना, तो एक काम करो ना, ए स्क्वायर की वैल्यू के लिए इसको ए से कर दो पोस्ट मल्टीप्लाई, तो ए बी ए आ गया ए स्क्वायर, और इसको भी पोस्ट मल्टीप्लाई कर दो तो बी ए बी आ गया वंस अगेन बी स्क्वायर। अब देखो ये आ गया ना, तो एक काम करो, इसमें बी ए की वैल्यू क्या ले सकते हैं, बी ले सकते हैं ना, तो बी ए को बी लोगे तो इससे आ गया A square equal to A B, और बेटा ए बी की वैल्यू ए है तो वंस अगेन ए स्क्वायर को मैं ए ले सकता हूं, और इससे भी सेम होगा, ए बी की वैल्यू क्या है ए, तो ये क्या आ गया B A equal to B square. और बच्चों बी ए को दोबारा पुट करोगे बी तो बी स्क्वायर भी क्या आ गया बी। बोलो मजा आया कि नहीं आया? यस सर, क्वेश्चन फिनिश हो गया। इसके बाद तो क्या आ गया, ए स्क्वायर को ए रखना है, बी स्क्वायर को बी लेना है, तो फाइनली आ गया ए प्लस बी, ये आ जाएगा two A plus two B. मतलब आप ये समझ चुके हो कि ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर है वो twice of A plus B आ गया। तो ये टू तो कॉमन आ गया, क्या आ गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो बेटा ए प्लस बी के होल स्क्वायर की वैल्यू क्या थी, twice of A plus B. तो के कितना आ गया इसके अकॉर्डिंग फोर आंसर आएगा, तो के को फोर फिल करना आपको, ठीक है। चलो तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है।
उसके बाद देखो लास्ट के दो क्वेश्चन है, वन बाई वन देखते हैं फटाफट फटाफट। Question number four and question number fifth. Question four क्या बोला गया है? Alpha and beta two distinct non zero complex number. Alpha beta दो नॉन जीरो Complex Number है, तो नॉन जीरो इसका मतलब mod alpha mod beta non zero होगा। Alpha plus one upon beta भी रियल नंबर है, alpha plus one upon beta belongs to real number and beta plus one alpha belongs to real number. तो आपको अल्फा बीटा के मोड की मतलब मॉडुलस की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो इसका मीनिंग क्या है कि alpha plus one upon beta एक Complex Number है, ये रियल नंबर है आपका, ये Complex Number क्या है, रियल है। इसका मतलब इसका इमेजिनरी पार्ट क्या होगा, जीरो होगा ना। तो अपन एक काम करते हैं, ये लिखो पहले, इधर आओ कि जैसे z equal to x plus iota y है, तो z बार क्या आता है, x minus iota y। तो ऐड करने पे x तो आ गया z plus z bar by two, और सब्ट्रैक्ट करने पे y क्या आता है, z minus z bar upon two iota. तो एक बात बताओ, ये तो क्या है इसका रियल पार्ट ऑफ z, और y क्या है, imaginary part of z। Yes sir. अब देखो क्या करना है बेसिकली अपन को, क्वेश्चन ने बोला गया कि ये Complex Number आपका रियल है, इसका मतलब इसका इमेजिनरी पार्ट जीरो होगा। तो एक बात बताओ, इसको मैं यदि z मानता हूं, z equal to alpha plus one upon beta, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि z belongs to real number, तो z अगर आपका रियल नंबर है तो then इसका इमेजिनरी पार्ट ऑफ z क्या होगा, जीरो। और इमेजिनरी पार्ट ऑफ z का formula z minus z bar upon two iota zero, मतलब z equal to आ गया बेटा z बार। यस सर। तो z का मीनिंग क्या यही है ना, पुट कर दो उसको, तो alpha plus one upon beta equal to alpha bar plus one upon beta का बार, हाँ है ना। इसको कर देते क्रॉस मल्टीप्लाई, तो अल्फा इधर आएगा, अरे सही है ना, अरे सीधी बात है, अल्फा बीटा बीटा बार से मल्टीप्लाई कर दो, बीटा बीटा बार से मल्टीप्लाई करो तो क्या आ गया, alpha beta beta bar mod beta square plus beta bar equal to alpha bar mod beta square plus beta. Yes sir. एक काम करते हैं, अपन मॉड बीटा स्क्वायर वाले पार्ट को एक तरफ ले आते हैं, तो जब मॉड बीटा स्क्वायर कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में आ गया alpha minus alpha bar equal to beta minus के बीटा बार। यस सर, इतना ही रखो, ज्यादा मत छेड़ो उसको, आप चाहो तो डिवाइड कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा ये लो। तो डिवाइड करोगे तो क्या आ गया बोलो, Mod beta square equal to जाएगा beta minus beta bar upon alpha minus के अल्फा बार। यस सर, इतना आने के बाद वंस अगेन इस प्रॉपर्टी को इसमें भी अप्लाई करेंगे, तो ये भी क्या कह रहा है, beta plus one upon alpha zero, इसका मतलब this equal to this bar. अरे अगर इसको जेड मानोगे वंस अगेन तो z equal to z bar करोगे ना तो क्या जाएगा, beta plus one upon alpha equal to beta bar plus one upon alpha bar. इस बार क्या करो, अल्फा अल्फा बार से मल्टीप्लाई, तो beta mod alpha square alpha bar beta bar mod alpha square alpha. इस बार once again mod alpha square common लो, तो क्या आ गया, beta minus beta bar equal to alpha minus alpha bar. तो then इससे मॉड अल्फा स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, sorry alpha minus alpha bar upon beta minus के बीटा बार, ठीक है ना। ये इसने मॉड जेड को नॉन जीरो इसलिए बोला गया है क्योंकि बीटा बीटा बार जीरो आ गया तो फिर जीरो आ सकता है, ठीक है। वो एक्स और वाई दोनों नॉन जीरो हैं, जो Complex Number है आपका अल्फा और बीटा उसमें उनका रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट दोनों नॉन जीरो हैं, तो ये जीरो कभी नहीं होगा, ठीक है। और अगर ये आ गया तो सीधी सीधी बात क्या होगी इस क्वेश्चन में, ये कहाँ चला गया, ये लो, ये जो फर्स्ट इक्वेशन है और इस सेकेंड इक्वेशन को अगर केयरफुली देखोगे तो देखो दोनों का राइट पार्ट सेम आ रहा है, सॉरी ये दोनों का रेसिप्रोकल है। तो अगर ये रेसिप्रोकल है तो क्या करो, फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन को कर दो कंबाइंड, मतलब मल्टीप्लाई कर दो टुगेदर। तो फर्स्ट को सेकेंड से जब मल्टीप्लाई करोगे तो लेफ्ट में तो क्या आ गया, mod alpha square mod beta, या sorry mod beta square mod alpha square equal to this into this आपका बना जाएगा। तो क्या लिखोगे, mod alpha square mod beta square आपका बने, तो then इस पे मोड एक साथ लगा सकते हैं, अल्फा बीटा का mod square equal to one, तो अल्फा बीटा का जो मैग्नीट्यूड है वो क्या होगा, अल्फा बीटा का जो मॉडुलस है उसकी वैल्यू वन होगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना, तो एक ठीक क्वेश्चन है, ज्यादा टफ तो था नहीं वैसे। चलो और उसके बाद देखो लास्ट क्वेश्चन है, देखो लास्ट क्वेश्चन जितना दिखने में है ना उतना है नहीं है, ठीक है ना, बस माहौल बनाया गया क्वेश्चन को। देखो उसमें क्या बोला गया है, एक इक्वेशन गिवन है आपको, इसके 34 कॉम्प्लेक्स रूट है और वो फॉर्मेट गिवन है z के इक्वल टू are के cos two pi a k plus sine two pi a k, ठीक है, iota sine two pi a k, iota भी लगाना है इसमें। वेयर के आपको गिवन है वन से लेके थर्टी फोर और ये वन जीरो से वन है, आर के पॉजिटिव है, तो बताओ A one plus A two plus A three plus A four plus A five की वैल्यू एम अपॉन एन है, तो m plus n minus four hundred की वैल्यू कैलकुलेट करनी है आपको। तो देखो क्या करना है क्वेश्चन में बेसिकली, तो सबसे पहले अपन इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। तो देखो इक्वेशन क्या है, one plus x plus x square plus x की पावर सेवनटीन का whole square equal to x की पावर सेवनटीन। यस सर। तो देखो इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेन बात ये है, इसको ना तो x इक्वल टू जीरो क्या करता है सेटिस्फाई, क्योंकि x को जीरो लेने पे वन इक्वल टू जीरो आ रहा है, एक तो इसका Solution जीरो नहीं होगा। x को यदि वन लेते हो तो वन लेने पे भी क्या आएगा, ये वन आपका सत्रह बार ऐड होगा अठारह बार, तो ये तो वन आएगा ना, तो x इक्वल टू वन भी नहीं हो सकता, और x equal to minus one हो सकता है क्या, वो देखो इसमें सिंपल सी बात ये है, ये देखो इसमें one x square x four और एक्स सोलह आ रहा है, मतलब ये तो पावर इवन है सारी, तो कितनी बार है, नौ बार है ना, तो ये नाइन बार है, बोलो आया ना, ये नाइन टाइम्स है, तो नौ और आठ सत्रह, इसका मतलब दोबारा सुन लो, इसमें वन एक्स को माइनस वन लोगे तो ये तो आएगा प्लस के नाइन, आठ सोलह, और बचे कितने, ये टोटल नाइन है, नौ और आठ सत्रह, तो माइनस के एट होगा, तो ये वन आ गया लेकिन उधर माइनस वन आएगा, तो इसका मतलब इसको जीरो और प्लस माइनस वन सेटिस्फाई नहीं करेंगे। अब बोलोगे सर कि ऐसा क्यों, क्या दिक्कत है आपको, देखना इसका यूज बाद में आने वाला है, ठीक है ना। मेरी बात सबको समझ में आ गई होगी शायद कि x equal to zero, x equal to one और x equal to minus one इसको सेटिस्फाई नहीं करेंगे। इसका यूज है वो देखना दिख जाएगा। ये क्या है, ये एक जीपी बन चुकी है 18 टर्म्स की, तो इसका फॉर्मूला ए आर एक्स की power 18 minus one upon x minus one का होल स्क्वायर। तो ऊपर स्क्वायर ओपन करो, नीचे स्क्वायरिंग करके उधर मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या आ गया एक्स की पावर 18 माइनस वन का होल स्क्वायर इक्वल टू, बोलो यस सर, इंटू एक्स की पावर 17। तो देखो सोल्व करने पे क्या आएगा, ये आ गया एक्स की power 36 plus one minus two x की पावर 18, ये आ गया x square plus one minus, तो जब मल्टीप्लाई करोगे तो इधर क्या आएगा, देखो एक्स की पावर थर्टी सिक्स, सॉरी सेवनटीन है, तो ये आ गया सत्रह दो, सत्रह और दो नाइनटीन, सेवनटीन और टू नाइनटीन, प्लस एक्स की power seventeen minus two x की पावर एटीन। तो देखो ये वाला पार्ट तो कैंसिल आउट हो गया। तो जब सबको लेफ्ट में ट्रांसफर करोगे आप तो क्या आ गया, देखो इसको इधर लिखते हैं अपन, x की power thirty six plus one minus x की पावर नाइनटीन माइनस एक्स की पावर सेवनटीन इक्वल टू जीरो। ये करने के बाद देखो इन दोनों में x की पावर सेवनटीन कॉमन ले सकते हैं, तो x की पावर सेवनटीन कॉमन लोगे तो नौ और सात सोलह ये लो, और इन दोनों में लो माइनस वन कॉमन, तो ये भी आ गए यस सर, मतलब इसके फैक्टर हो जाएंगे बहुत इजीली। तो ये करोगे तो फाइनली आ गया x की power nineteen minus one and x की power seventeen minus one equal to zero. तो इससे आ गया x की पावर नाइनटीन इक्वल टू वन और x की पावर सेवनटीन वन। तो देखो अगर आप इस पे थोड़ा गौर करोगे आप तो इसके अकॉर्डिंग तो क्या पता चल रहा है कि इसके टोटल रूट कितने होंगे, नाइनटीन और सेवनटीन थर्टी सिक्स रूट होंगे। क्वेश्चन में बोला गया कि ओनली कितने, it has thirty four complex root. Thirty four complex root का मीनिंग क्या होगा, देखो इसको माइनस वन तो सेटिस्फाई कर नहीं सकता ना, तो माइनस वन हट गया, ये लो, जीरो भी नहीं कर सकता, इसको x equal to one satisfy करेगा इन दोनों को, बट जो अपना ओरिजिनल क्वेश्चन है उसको x equal to one satisfy नहीं करेगा। आप बोलोगे ऐसा हो क्या गया, सीधी सीधी बात है, कॉमन रेशियो कभी वन हो सकता है क्या इस फॉर्मूले में? नहीं। अगर ये फॉर्मूला लगाया आपने ए आर की power n minus one upon r minus one, उसमें आर की value zero not equal to one होती है, ठीक है। आर अगर प्लस माइनस वन है तो सीधा उसको ऐड करते हैं अपन, क्योंकि सारी टर्म सेम हो जाएंगी उस केस में। इसलिए इसमें x आपका नॉट इक्वल टू वन है, इसका मीनिंग इसके रूट अठारह होंगे और इसके रूट सोलह, और अठारह और सोलह थर्टी फोर। तो then in दोनों इक्वेशनों के जो टोटल रूट है वो थर्टी फोर होंगे। ओरिजिनल इक्वेशन के रूट कितने होंगे, थर्टी फोर। अब अपन इसमें यूज करते हैं एनथ रूट की प्रॉपर्टी। वन का मीनिंग क्या लगोगे, ये आ गया ना x इक्वल टू वन की power one upon nineteen, yes sir. तो ये आ गया x equal to cos zero plus iota sine zero की पावर वन बाई नाइनटीन। तो then De Morgan's theorem से क्या करोगे, अंदर क्या ऐड करते हैं, two m pi by nineteen plus iota sine two m pi by nineteen, yes sir. तो इसके टोटल नाइनटीन रूट्स हैं और इसमें m की वैल्यू कहां से लेते हैं अपन, बेसिकली जीरो वन टू और लास्ट में एटीन, जीरो से लेके n माइनस वन तक, n का मतलब वन बाई एन है। लेकिन m को जीरो लोगे तो इससे x की वैल्यू वन मिलेगी, जिसको मेरे को नहीं लेना है, तो जीरो को हटा दो उसमें से। सिमिलरली जब आप इसकी बात करोगे तो अगेन x इक्वल टू क्या होगा, वन की पावर वन बाई सेवनटीन, तो ये क्या जाएगा अगेन, वही सेम फॉर्मेट है, बस सेवन नाइनटीन की जगह सेवनटीन। तो ये आ गया cos two m pi by nineteen plus iota sine two m pi by nineteen. Yes sir, कुछ नहीं करना, इसमें भी m को वन से लेना है, जीरो लेने पे दोबारा वन आएगा तो वन रूट नहीं लेना अपन को। तो इसमें आप n मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, लो अगर आपको कंफ्यूजन हो तो n लिख देते हैं। तो इसमें n क्या होगा, वन टू और एटीन, तो एटीन रूट्स इधर से होंगे और वन से एटीन, ठीक है ना, तो टोटल अठारह इधर से होंगे और ये सॉरी सत्रह है ना, सत्रह है तो कितना होगा ये, सॉरी सोलह हो जाएगा, तो सोलह ये और अठारह, तो आगे थर्टी फोर रूट्स। अब ये कह रहा है कि इसके टोटल एटीन रूट्स हैं और ये जो फॉर्मेट है रूट्स की वो कौन सी है, Z R Z K equal to R K, R K तो वन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Cos two pi A K plus iota sine two pi A K, तो टू पाई को हटाओगे आप तो ये आपका ए के है, क्या बोलो ए के। मेरी बात को सुनना केयरफुली, क्योंकि क्वेश्चन में जो रूट्स की फॉर्मेट गिवन है वो क्या है, Z R equal to R K cos two pi A K plus iota sine two pi A K. और क्वेश्चन में बोला गया कि के को मैं वन से थर्टी फोर लेता हूं तो A one less than A two less than A three up to so on, और जीरो से वन सारी वैल्यूज हैं, तो सारे जीरो से वन होंगे, सीधी सीधी बात है। तो देखो इसके अकॉर्डिंग क्या आ गया, इसके अकॉर्डिंग ए के आ गए एम बाई नाइनटीन और इसके अकॉर्डिंग ए के आ गए एन बाई सेवनटीन। अब देखो इसमें से आपको A one A two A three A four A five लेने, मतलब स्टार्टिंग की पांच वैल्यू लेनी है, ए वन से बड़ा A two up to so on, और उसके बाद सबसे बड़ों को नहीं लेना है, मतलब स्टार्टिंग की फाइव वैल्यू लेनी है, उनका summation m upon n given है। तो then बताओ m plus n minus four hundred की वैल्यू क्या होगी। तो देखो क्या करना है, तो ये प्रोसेस कर सकते हो, सिंपल सा पार्ट। देखो फर्स्ट के अकॉर्डिंग तो ए के कितना आ गया, इसके अकॉर्डिंग ए के आ गया एम अपॉन नाइनटीन, और अगले के अकॉर्डिंग ए के आ जाएगा एन अपॉन सेवनटीन। अब एम की वैल्यू पुट करोगे वन से, इसमें एन की वैल्यू वन से, तो इससे के की वैल्यू, मतलब इससे टोटल अठारह वैल्यू मिलेंगी, इससे टोटल सोलह, तो उनमें छोटी वैल्यू लेनी सारी की सारी, A one less than A two. तो एक काम करो, उसकी कैलकुलेशन के लिए दोनों का डिनोमिनेटर सेम ले आओ आप, तो इसको लिख दो seventeen n upon nineteen into seventeen, और इसमें भी क्या करो, इसको लिख दो nineteen n into नाइनटीन इंटू सेवनटीन। अब आप खुद सोचो, इसमें जब m को वन लोगे तो क्या आएगा, सेवनटीन अपॉन उन्नीस गुणा सत्रह, अगले में thirty four upon nineteen into seventeen, और एक को ले लो सत्रह ती इक्यावन अपॉन नाइनटीन इंटू सेवनटीन, क्योंकि तीन चाहिए ना, तो तीन और तीन छह लो, फिर पांच देख लेना कौन सी लेनी है। m को वन लेने पे नाइनटीन अपॉन, अगले पे अड़तीस अपॉन समथिंग, और अगले पे सत्तावन अपॉन समथिंग। तो अब आप ये देखो सबका डिनोमिनेटर सेम है, तो सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, सबसे, अरे ये सेम है तो सत्रह, सत्रह के बाद उन्नीस वाला पार्ट होगा, उन्नीस के बाद चौंतीस, अड़तीस और इक्यावन। ये आपकी स्टार्टिंग की फाइव वैल्यूज है, A one less than A two less than, बाकी से मतलब नहीं है, तो इन सब का सम करना है। तो सीधी सीधी बात है, अब सम करो, इसको लिखोगे plus this plus this plus this और प्लस दिस, ये हटा दो, आगे समझ में। तो देखो इसको ऐड करोगे तो दोबारा सेवनटीन काट दो, दिक्कत क्या है, one upon nineteen, two by nineteen और थ्री बाई नाइनटीन, और प्लस आ जाएगा one by seventeen plus two by seventeen. तो नाइनटीन एलसीएम लेने पे आ गया six upon nineteen plus three upon seventeen, इसका एलसीएम लेके सोल्व कर देना तो आपका आंसर आ जाएगा। ये एम है ये एन है, तो दोनों को ऐड करके फोर हंड्रेड कम करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो कैलकुलेशन तो कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, तो एक अच्छा क्वेश्चन है। चलो बेटा थैंक यू, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं अपन बाद में।